कि अगे माई सम्वाले बहुत बहुत स्वादुबार नमो बुद्धाय जैभीम सभी साथियों के लिए आप सभी वारी संध्या में आज उपस्तित हैं उसी की वाद है जैसा कि आज सबको विद्ध है धम लिपी और फाली व्यक्रण की पहली किताब बीदा पीपल के बैनर के प्रकासित हुई है और पहली पुस्तक है बीदा पीपल के लोगों के साथ प्रकासित की गई है जो पच्चीस जुलाई पानिपत में हमारी बैठे कुचीस में कमिटी बनी थी धमलिपी और पालिप राकृतिक वासा समीति गठन किया गया था जिस में मुझे मोहतिलाल अलम्य चैन्ड को अद्यक्ष और हमारे गुरूप में जुड़ी आदर्णी प्रोफेशर हमने सदस्च और सुदेश तनवर्ट सहाब को उसमें सदस रखा गया था तीन समीती थी और समीती की ओर से यह किताब बीदा पीपल के तहें तरकासिती गई है इस पुस्तक के एक्चुली दो राइटर हैं एक अमरतलाल उके सहाव हैं जो हम उमारे बीच नहीं रहे हैं और एक मैं हूं तो एक्चलिए अम्रतलाल उके साब इसमें पोर राइटर है तो मैं चाहूँगा कि पहले अम्रतलाल उके साब के लिए हम मौन धारण करके हमको सरद्धान जलीद है कि इसलिए अच्छी पूर्सुरत पाली की किताब लिखी है जिससे हमारी आने वाली प्यूडियों के लिए एक लजीर सावित होगी एक त्यास तो लिए लिखा गया है और आने वाली प्यूडियां इससे लाभाल्वित होंगी कुछ सेकंड के लिए हम में आपर मौन धार्ण कर सकते हैं उनको सद्धान देने के लिए कि लिए अपना माइक खुड़ा ऑफ कर ली दिए ठीक रहे हैं कि अब आगा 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 कि अब आगा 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 झाल झाल सादू सादू मैं सबसे पहले इस किताब की छोटी सुरूफ रिका के लिए हमारे धमलिपी और पाली प्रेकर्टे बासा समित्यी की सदस्त प्रफेशर मैं सरी मत्यी हमलता महिश्वर मैं को आमात्र करूंगा कि वी संचिप्त भूमिका से सभी सदस्त गड़ों को आउगत कराएं आधर निये हमलता महिश्वर मैं प्लीज अपन माइक अपन करिए धन्यवाद मुदिलाल जी इस सभा में उपस्तित सभी विद्वत जनों को कर्मठ जनों को मेरा जै भी नमुगुद्धार किवेश्थ के किताब के विमोचन की सुछना जब मुदिलाल जी ने दी तो मैं कुछ अधिरिक टोसा में आ गई थी और अपने सारे लोगों को मैंने कल के कलीज मैसेश कर दिया कि आज किताब का विमोचन है और सभी ने पूछना शुरू कर दिया किताब कब विमोचन हो रही है यह तो च्छा तारिक है तब मुझे उन लोगों से सौरी करना पड़ा और किताब का विमोचन आज है मुझे लाल जी आपकी कर्मठता को मेरा सलाम है कि आपने लग करके ये किताब अंततह प्रकाशिक करवा ही दे किताब यूं तो काथी ले ही आजाती यदि सामान ने समय होता जैसा कि कहा गया नाम लिया गया अमरितलाग जी उपके वो पेशे से इंजीनियर थे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर चचाई मत्रदेश में और उनके परिवार जनके सदस्त से आज जुड़े और उनकों अपना अपना परिशे भी दिया इंजीनियर होने के बावजूद जैसा हम सब जानते हैं कि जो भी अंबेत्तराइथ है वो अपनी सामाजिक भूमी का अपना सामाजिक उत्तरगाई तो बखूबी समझता है और उन्होंने अकादमिक इस्तर पर भी और सामाजिक इस्तर पर भी दोनों ही तरह के बड़े पाए के काम किये हैं ऐ चाहे बद विहार बनाना हूँ अमेद करमूर्ती के स्थापना करवाना हूँ इस्तरियों के बीच चेत्ना पैदा करवाना हूँ इस्तरियों के बीच पाली को कैसे जिवन्त किया जाए इस काम के लिए उन्होंने एक वाटसेप ब्रुब बनाया था उसमें मुझे लगता है लगभख सौ के आसपास महिलाएं जुड़ी हुई थी और उन महिलाओं को उन्होंने जो आम दैनंदिने की जो भाषा होती है कि हम कहां जा रहे हैं मेरा पती मेरा ब भाते जो बहुत ही बोलचाल की भाषा होती है इस बोलचाल की भाषा उन्होंने उस ग्रुप में पाली में करना महिलाओं को सिखा दिया पाली का जिंदा होना क्यों जरूरी है और इस बात के लिए वो लगातार मेरे मामा सगे मामा होते हैं अभी कोविड में उनकी रित्य हो गई दो मई को और ये बिल्कुल मतलब कि चलता फिरता आदमी जो काम कर ही रहा था ये किताब की सूचना उन्होंने मुझे दी थी कि ये किताब आने वाली है मुतिलाल जी के साथ और इसके अलावा तीन से चार क किताबें उनकी पाइपलाइन में थी एक किताब और पाली विवक्ति को लेकर शिल्पायन प्रकाशन जो बड़ा महत्वपूर्ण प्रकाशन है वहां रखी वहां उनके पास रखी दूनी है तो चुंकि हम सारे लोग अब इस इस सभा में उपस्तित हैं इसके मुझे लगत है कि थोड़ा सा भाशा को लेकर के अपनी भाशा को लेकर के यदि मुझे दो तीन मिनट पांच मिनट का समय देंगे तो मैं जरूर बात कर लूँगी किताब मेरे सामने अभी नहीं आई है तो मुतिलाल जी आप मुझे हैं अहां जी बहुत धन्यवाद आपका कोई भी देखे एक बहुत बड़े बहुत बड़े दक्षण अफरीकी विद्वान हुए है उंगुगी वाद थियंगो और उंगुगी वाद थियंगो अपनी पुस्तक भाशा संस्कृति और राश्री असमिता इसमें वो बताते हैं कि कोई भी विजेता कोई भी शोशक ज जब किसी विजिक पर या शोशित पर अपना राज कायम करना चाहता है अपनी तरह से उसको संचालित करना चाहता है तो सबसे पहला आक्रमण वो उसकी भाशा पर करता है जैसे ही आप अब आप देखते हैं कि हम लगातार अपनी भाशा के प्रतिहम हिंदी भाशा को ले करके भी किस तरह से किसी अंग्रेजी बोलने वाले के सामने अपमान बोध से भरे हुए होते हैं और वो अंग्रेजी बोलने वाला बहुत अपने आपको सम्मानिक महसूस करता है और हिंदी बोलने वाला उसके सामने बहुत मिरी है बिल्कुल इसी तरह से अन्य भाषाएं भी चाहे वो इस्थाने इस तरह पर हम आदिवासी भाषाओं को ले करके बात कर ले या अन्य किसी पर शोटे चोटे घुर सकी भाषाएं है वह भाषा वाला को सामने सब्सक्रBecause सर्था करता है उसको कि प्लीहें लिखते थी कि इसी भाषा विजेता की भाषा होती है उस भाषा में उस भाषा की संस्कृति को बड़ा बताने के लिए महत्वपून बताने के लिए मुझे मेरी ही संस्कृति के साथ जिस संस्कृति के साथ जिस भाषा के साथ मैं बड़ा होता हूँ विकास प्राप्त करता हूं वैं उसका एब्यूस करना सिखात या जाता है और वो अपने पाठ्ठिक्रम में ऐसी चीज़े रखता है कि उसकी संस्कृति का गुणगान करते विए मैं अपनी संस्कृति का अपमान अपने ही मुह से करने लगता हूं यह बड़ी मारके की बाद वोगी वाठीयंगो लिखते हैं अपनी किताब भाषा संस्कृति और राष्टियस में बिलकुल इसी तरह से संस्कृत को हमारे सामने सबसे बहतरीन भाषा के तौर पर और बार बार यह कहते यह बताया जाता है कि संस्कृत सबसे पुरानी भाषा है द्रविड भाषा है औ संस्कृत सबसे पुरानी भाषा है अबढ़ कि मेरे सामने किताब is यह है बताते हैं कि संस्कृत सबसे पुरानी भाषा नहीं आफ देखहा है कि ग्रंथ की मोटाई कितनी है लगपक 500 पन्ने की किताब है पूरे अपने शोध के बाद वो बताते हैं कि संस्क्रत कोई पुरानी भाषा नहीं है संस्क्रत का व्याकरण जरूर पुराना है लेकिन भाषा पुरानी नहीं है और आप देखेंगे कि पाली प्राप्रत जब जब हमें यह बताया जाता है कि जो उच्च वर्ग था या जो पढ़ने लिखने की जिसको इजाजत थी वह ब्राम्मण वर्ग संस्क्रत बोल सकता था लेकिन बाकी लोग संस्क्रत नहीं बोल सकते थे बाकी में कौन है शूद्र और इस्त्रियां यह संस्क्रत नहीं बोल सकते थे तो यह कौन सी भाषा बोलते थे यह प्राकृत में बात किया करते थे यह पाली में बात किया करते थे तो जो इसका मतलब है कि जो जनता के बीच में भाषा उपस्तित थी वो भाषा ज्यादा पुरानी थी जिसको संस्कारित कर दिया गया वो संस्क्रित कहलाई तो जिसको संस्कारित किया गया वो भाषा सबसे प्राचीन भाषा कैसे हो सकती है तो ये एक बहुत बड़ा सवाल मैं आते हूं के सामने यहां रखना चाहा र कि मूतिलाल जी भी काम कर रहे हैं और मेरे मामा ने भी बहुत काम किया और उन्हों ने जैसा कि मैंने बताया कि वो इसको जनजन की भार्षा बनाने के लिए तयार थे और उन्हों उन्हें पाली के व्याकरन पर काम करना अरंध किया था। और पाली का वो व्याकरन विभत्ति के रूप में उन्होंने किताबें लिखना अरंध की। ये उसी की एक कड़ी है। उनकी कुछ किताबें अभी भी उनके लैप टॉप में रखी हुई है हम लोगों को जब कभी भी वक्त मिलेगा हम चाहेंगे और उन किताबों को प्रकाशित करेंगे और हम सब यहां वी दपीपल एक संकल्प ले कि हमको पाली भाशा को वापस पुनरजिवित करना है और उसमें जो साहित त्रिपिटक सारा का सारा उसमें तो हम उसको फर्स्ट हैंड मूल स्रोत के साथ प्राप्त करने का प्रयास करें यही मेरा आज का कहना है मैं आप लोगों को मतलब आप लोगों का मतलब जैसा लग रहा था जैसे मामा मेरे सामने है मुतिलाल जी और अमरितलाल उके जी आप दोनों को इस किताब के लिए बहुत पधाई देती हूं बहुत धन्यवाद आपका आप सबने सुना बहुत धन्यवाद बहुत बहुत साथ हुआद मैं मैं अगली कड़ी में उके फैमिली से उनकी बढ़िया प्रेणा उके से निम्यदन करूँगा करपेया अपना माइक अन्म्यूट करके अपने दो सब्द रखने प्रेणा उके मैं सब भी को एक बार फिर से मेरी तरफ से जैभीम और नमो बुद्धाएग आपको और डैड आपको बहुत बहुत बधाई आपकी किताबे आ रही हैं वापस से डैड ने इसके पहले भी काफी सारी किताबे लिखी हुई हैं जो समाज और सोशल कॉजस के ऊपर डिपेंड है तो घर में पापा की वज़े से काफी अच्छा माहूल रहा है हमेशा से ही समाज के ऊपर भार में चीजों के ऊपर बहुत ध्यान दिया गया है बिलहाल मैं अपने जूसरी लाइफ में थोड़ी जादा बिजी हो गई हूँ बट हाँ मेरा अभी भी टच बना हुआ है इन सारी चीजों से मैं जितना भी हो सकी कोशिश करती हूं कि मैं कनेक्टेड रहूं और जितना भी हो सकी कॉंट्रिबुशन मेरे तरफ से दूं मैं करती हूं सो डेफिनेटली डैड की जो क्लास दीदी ने बात की थी वाट्सप ग्रुप में उसका भी मैं पार्ट हूं मेरी मम्मी अभी भी हर दिन उनका सुबह से पहला जो फर्स्ट काम रहता है उटने के बाद सुबह साथ बजे वो कनेक्ट होती है पाली ग्रुप में आ अभी डॉक्टर रोजा बंसोड वो इस क्लास को कंड़क्ट कर रही है सुबह साथ बजे रोज ली क्लास होती है और यहां पर पाली भाशाय सिखाई जाती है राइट फ्रॉम ग्रामर तु डेली लेंगज हम कैसे छोटे-छोटे संतेंस बना सकते हैं दिनके वो सारी सारी तो आप लोगों को भी मैं इन्वाइट करूंगी उस ग्रॉप में अगर आप वार्ट हो सकें तो तो बीग्रेट पीशो यॉर इंट्रेस्ट इन समवेय और मेबी इन चैट और अभी और तो जादा कुछ कहूंगी ने मैं बस बन सकें कॉंग्रेटुलेशन्स तो अल आफ एंड गुड़ लग बहुत बहुत साथी वाद करना जी मेगली कड़ी में उपसर की बाइस जुड़ी हुई है हम रत्नमनी का मेडम एदि आप मुझे सुन रही है मैम तो प्लीज अपना माइक अनुट करके दो सब्सक्त कहें रत्नमनी का मैम अपना माइक खुलिए रत्नमनी का मैम अवाज आ रही है मेरी अवाज नहीं आ रही तो हम ममले धंबलिपी और पाली प्रेकरतिक भासा समीति के हमारे एक सदस्द्स और हैं तो मानिये सुदेश तनवर सहाब को आमंत्रित परूँगा कि आप इस महत्पूर समीति के महत्पूर सदस्द्स हैं एप उस्तर समीति की ओर से यहां पर अगड़न की जा रही है आप अपने विचारों से उपस्तित सुदी जनों को अवगत कराएं सुदेश तनवर सहाब मैं अगली कड़ी में रत्नमानी का उके मैम को अमत्रित करता हूं रत्नमानी का उके मैम आधरनी अमत्राल उके मैम को पतनी है मैम प्लीज अपने माई को पन करें जी ओपर ले प्लीज अपने दो सब्त रखी लोगी जी तेंकियो धम्मलिती और पाली व्याकरन उसके आगे मोचिला आलम चल और अमवितला लुपे नाम देखते ही मुझे बहुत आनंद हुया लगा कोई तो है उटे साह के काम को जिन्दा रखने के इंगे मुझे पहनी मुलाका पर मुटी जी बहुत अच्छे लगे सिम्पल सोबर नेकर अपनी प्रतिभाग के धन्य तो हम दोनों के साम को अपकर भुणन निकल के थी हमारी कालोनी में ही मुटी जी का भी घर में वहां कार्पेंटर का काम कल रहा है हम आपकी आवाज स्पष्ट नहीं आ रही है हावाज कमारी में हावाज कमारी है हाञे हाँ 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 आपकी आपकी सामने देखके बुझजी आ जाएगे। जी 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 हाँ अब आ रहे हाँ अब आ जा रही हाँ अब आ रहे हाँ उटिय। उस्टेशा ब हर मोती जी का सामाजित कारे के लगबख एक जैसे था इसलिए आपस में क्रिक्न हुती नेज कर गई है। दोनों एक दूसरे के सलाकर बनेंगे, मगर साइट काल को यह मन्जूर नहीं था, फिर भी मुझे विश्वास है, मोसी जी उचे साथ को हमेशा जीन की रखेंगे, इसमा का साथ है, मैं अपनी आने के मिरानेगे. बहुत साथ हुआज मैं, उके साहब हमेशा उनकी किताबों की बदोलत हमारे पीश समाच की बीच हमेशा कई हजार साथ के जीवत रही है, मैं आप से बादर करता हूं, हमेशा हमारे पीश बने रहे हैं। मैं संचिप परिचे अधरणी उके साहब का देता हूं अधरणी उके साहब बोपाल में लगवग दोजार पास से हाँ पर रह रह रहे थे और उके साहब अधिक्षण एंत्री थे जो मत्रदेश बिदूत मंडल में काफी लंबा उन्होंने अपनी सेवाय दी और लगवग उन की में चाहितने कंहें त्पिर नीच्व यूदू सीपषपिने अ कंदू सेथा MA रहए पर उनिसके वढ viviदद्दू में μαसी ऐया नायटीं जहाँ लांग दोवाद परितंग एक बहुत अच्छी पुस्तक है खासकर बहुत साथियों के लिए मेरे पास भी किताब है इसमें पूरा जो हमारा बहुत धम से रिलेटर पूरा अपनी प्रियर्स दिये हुई है किस तरह से हमें आच्राण करना चाहिए धम परितंग दोजार सत्रा में पाली विवा अच्छी में और उनके साथ दोनों पडॉस में रहते थे और हम काफी हमारा मिलना अलगवा होता ही रहता था अच्छी मेरा आपडाउन चलता था जहांसे मैं करता हूं और हमारे कॉंसेप्ट था कि भारत में अभी ऐसा कोई भी कोर्स नहीं है पाली के लिए जिससे तक है उपलब्द हैं वो उनमें थोड़ी ऐसी वासा है कि वो आम जन के पहुंच से यह उनकी समझ में उतने आसानी से नहीं आती पाली पर जो काम कर रहे थे हूं के साब एक्छी वो जन्मानस की वासा थी हमारे घर की वासा थी जो हम घर्मा जो सब्द उप्यों करते हैं जो रोज मर्राम जो सब्द उप्यों करते हैं वहाई सब्द वह डेली पढ़ाते थे और यह क्लास लगबग डेड़ साल से आव पाली सीखें धंबलिपी करके एक गुरूप है आधरनी उपके सामने गठित किया गया था और लगात तान लगबग डेड़ साल उन्होंने क् खासकर महिलाएं जुड़ी होई है और महिलाएं पाली बोलना सीखें गई लेकिन उके साब के जाने के बाद जो क्लास साम को चार बज़े होती थी पर इसी क्लास को संचलत करने के लिए दूसरे आचारिये को फिर डूड़ा गया तो बिमल कीरती सार जुनाक्पर के बहुत साथ बज़े से साथ चालीस तक चालीस मिनिट की क्लास जू मीटिंग पर लेती है जो भी सज्जन इस गुरूप से जुड़ना चाहें तो भहे मुझे परस्टनल या गुरूप में मैसेज कर दें तो हम उनको उस गुरूप में जोड़ लेगे उस तुवे उस गुरूप मे 2019 में एक छोटी सिक संगोष्टी भी की थी बोपाल में बोपाल गेंदी ववन में और एक दूसरी संगोष्टी धंबलिपी पालिस संगायन करके नाम से हम साची में करने वाले थे लेकिन एक कॉरोना बीमारी का लोगडान आने के कारण और उसके बार उसी बीच में हमारे भी से गादर नियुके साथ का चले जाना कि धंबलिपी पाली संगायन किसी बज़े से नहीं हो पाया मैं आपको इह बताना चाहता हूं कि पाली क्यों होगा सकते जैसा कि अभी हमलता में हमने बताया कई उधारन दिये दच्छड़ प्रिकांसे उधारन लिए चुलिए पाली से इंगलिस पाली से गुजरा की पाली से मराटी मत अतनी बेवज़ता एक महान बैकते तो एतनी बेवज़ता लेके कैसे कारे कर सकता आपको ताज्यू होता होगा पाली को अतना क्यों फोकस किया अधना महत पूर समय अपने जीवन का जो कई तरह से वो राजनी टेक और समाजी के अपने जीवन में लगाए हुए थे उससे चुराकर उस जीवन को एक पाली ग्रंथ पर उन्हें कॉंसर्टर्ट किया तो इससे आप अंदाया लगा सकते हैं पाली का महत हुमारे जीवन में क्यों है पर आप सम्विधान पढ़ेंगे सम्विधान का आर्टिकल 29 क यह ख़ता है कि आपको जो वी रिक्ष्वा क्या है या अल्फ संख्याक के इतर भासा और लिपी यृस और संस्कृत टीनों का शरक्ष्ण करने का अधीकार है कि ऐधिया आपकी लिपी आपकी भासा स्वेम की नहीं है का आपको ऐसान्हीं से गुलाम मांडाई सकता है आपके उपर ब्रोधी संस्कृति आगंतुख संस्कृति बड़े आसानी से अपनी भासा थोपकर आपको गुलाम मना सकती है बही होता आया है एक्चली जितना भी आप ढ़ाई-जार साल का उतियास देखेंगे वो भासागद द्वंद के लावा कुछ नहीं है पूरा का पूरा भासागद द्वंद है जो प्रिचलत सब्ध हिंदी में पाली भासा में आ पर थे जो हमारी पक्ती भासा में आ पर थे बाद में आगंतुख संस्कृतियों की भासा यहां पर आई उन्हीं भासाओं को जो प्रिटिश्चत सब्ध थे वासा के उन सब्दों को तोडा-मरोडा और उनको ही नर्द दे दिया, सिर्फ भासगत लडाए की आधार पर, भासगत बर्चसु के आधार पर वो 2000 साल से आपको बेबती बनाए हुए। तब तक आप अपनी स्वेम की भासा, स्वेम की लिप 끼 विक्सत नहीं कर लेते तब तक आप अपनी संस्कृति का निर्मार नहीं कर सकते यह अपना समण संग भी इस तापस नहीं हो सकता समण संग के चरिस्ताई होने के लिए आवस्त है कि उसकी लिपी हो उसकी अपनी भासा हो असोप का सासन महान ऐसे ही नहीं रहा कि उनके अपनी लिपी थी अपनी पाली वासा थी अतनी महान थी इतनी एतनी एधिक की उसके जो सब्ध है वह यहкими उते हुए योते हुई उप औरमेरीकार तत्क कहुंचे और वहां की तमाम भासा हैं उन instruments घ्रेंड की है एक्चुल ये भासाई स्रिष्टा का उधरन था जो आज हमें अंग्रेजी को इतना महतुद देते हैं अंग्रेजी की स्रिष्टा सुलकार करते हैं अंग्रेजी के सब्दों को सम तमाम देसी भासाई या अन्य भासाई अन्य विदेसी भासाई भी उसको सब्सक्राइब कर समूदा को सब्सक्राइब करें अठाट जो जानबार मारके उनकी जो करी से जो सबजी बनाई जाती थी, इस सबजी एक्ष़ली प्रॉपर सब्द नहीं उसके लिए, जो करी नुमा जो सूप बनता था, उसको सूप नाम करण था, इस सूप सब्द भारत के पाली वासा का सब्द, एएवन होता हुआ, अमेर है हम पुनाव जो यहां से गया सब्द सूप सब्द को हमने पुना सुईकार किया किस बेस पे कि अंग्रेजी का सब्द है लेकर जब पाली का पुनाव आगमान हुआ देश में हसोक के सिला लिख पड़े गए और जब सर्च होई सोध हुए तब समझ में आया सूप सब्द भ और समझ के अतरीक जो लोग से बाइसे बमड बमड का सिंपल अर्थ है उल्टा या पल्टा या समझ से इता है अब इस सब्द की आप गरिमा देखी सब्द का भी व्याकर देखी बम सब्द से निकला बम सब्द आज भी हम उप्यों कर रहे है राज्वीपी में जो बाम दल अगुए इस से बमड हुआ है जब यह बाव साब्द आपका यह बन होता हुए है यह बन से हमारे समरड रसों के मौरकल राजाओं के हमारे घरो मित्रवत संबन थे और यह संब्द होते हुए सब्द आखिए हमन होते हुए यह रोप गया तो यह बम से वी ओ एम बोम बों मैं पुरह जब एरोपे इनषा है तो भारत में आ गए इस सब्द भी पाली सब्द हैं एक्वियंगने टो गारत्मिक इंगा गए गए मन मन को और पाली प्रकाट मजा उसमाढ़ और साज वोड़ी सकारात्मक का उससे विपरीज जो माझे का चित एक्चुली मन का मन बाद मैं मन हो गया पहले उससे मन मन होता था मन मन को ही चित का है अर्था समर सा चित जो लोग है उससे ब्रैथ रहने वाले से इतर चित वाले मपलाई मतलब Cheogy मोंलममड्य है मन में मन में हिस्सा जोड़ने समग और समगे उलड बमण ये मू जो सब्ध है उसके ही उलड बमण सब्भी म क किया और सफ में गया बमण को आदा माँ एक चली बात में आप बरंस क यादा रा हो गया है यही सब्द तो अर्थक में जाई के सब्द उपजा कैसे था समड़ के विपरीत उपजा सब्द है समड़ के उल्टा उपजा सब्द है इसका अर्थी उल्टा है लेकिन जो उल्टा सब्द दो हजार की आत्रा करते करते और इसका अधिकार होने कारण उस निकारतमक सब्द ने भी सकरतमक तक रड़ कर लिए उस नकारतमक सब्द को आपन बमर नकारत में निए नियात्रा के बाद इतनी किताभाँ में घूमने के बाद राखकी संस्क्रत्पषी नश्ट होने के बाद इस नकार आत्मक सब्द ने एक ऐसी प्रिटिश्टचा है कर लिए जिसको आप और हमाद सुनते हैं लेकि जब आप इस सबती गहराई में जाएंगे तो इसका अर्थ और कुछ है और असुक इसलालेक के पहले इस सब्द का उलेख भी कही नहीं दो अर्थार्थ इस सब्द असुक इसलालेक या बहुत संस्कृति के साहित में ही मिलता है तो एक सर्फ कैसे हुआ भासा नहीं थी आपकी लिपी खतम कर दी गए इस बज़े से खतम हुए दिया आपकी लिपी आपकी बासा जिंदा होती तो आपके जो मूल इतियास से वो जिंदा होता आपकी किताब हमें लिखा होता और आप अपने मूल सब्दों से आप भी लगा होता आप न करा तो इस सब्दों को आज सही नहीं मान रहे हैं यह सब कैसे हुआ कि आपने अपनी भासा को दी हमने अपनी लिपी को दी इसलिए बाबा साब हम बैटकाने इतने बहुत रिसर्च की पाली पर बहुत गहन रध्यन किया और उसके बड़ी डिक्सनिरी रिलिखिए है तो हमारा सब का दायत वह है कि पाली को जीवन में लाना पड़ेगा धम-लिपी अपनी पाली विक्सित कर ली आचनर में ले आए आपकी संस्कृति अपने आप आप जाएगी आपको सम्ता का अधिकार कभी भी आसल नहीं हो सकता आप सोने 200 सालों लगा दी कभी आसल नहीं हो सकता आपको अपने संस्कृति की लाइन स्रेश्टा की लाइन आप उचाई पर जाना पड़ेगा आपको स्रेश्ता स्ताप लगे कि हम समधुता करने तैयार हैं आप उसके बना लडदेंगे तो कभी तयार नहीं होगा अधियांट करना है इसको जीवन पहरने लाएंगे आप सुधर हूप करते रहें अपनी अपसा याउझन हो जाएगा फ्रे सब्द करेंगे उसको बुरा लगेगगma पर वो वो अपना ब्रोज जदाएगा कि इस सब्द उप्योंग मत कीचिए तो आपको अपनी भासा और अपनी लिपी का इस्थान उस होदे पर ले जाना जिस होदे पर समराट असोख ने भी आप गहराई में जाएं तो स्री लंका क्या भेजाते हैं अच्छली पाली है क्या पाली अठाड बुद्द भचन यह बुद्द भचन ही पाली है दोनों का दोनों जो साइनो नाइम र पाली गई है जो प्राकर्टिक भासा हमारी चली आ रहे थी जो मौनेस्ट्री के लिए जब भगवान बद्ध ने धंचक पबत्तन किया तो उस समय उन्हें एसास हुआ प्राकर्टिक पहले से भासा चली आ रही है भाई अपना ग्यान जो अपना बोध उन्हें पराप्ट हुआ वो संप्रेशन करने के लिए उस भासा मुप्यूप नहीं है तो भगवान बद्ध ने प्राकर्टिक भासा से पाली को संसोदे रूप देते हुए पाली वासा का भगवान बद्ध ने अपना पूरा ग्यान पाली में दिया है तो पाली और भगवान बद्ध के बचन एक ही है अब आप इसको गहराई में जाएंगे स्री लंका क्या गया था भगवान बद्ध के अफसेश भी वहाने ही गये वहाँ पर संवराड़स मुने क्या बेज्जा स्री लंका है यह यह बन यह तमाम भारत के और भी पड़ोसी दो राश्टे सत्पुड़ी सती पुत्तों केतल पुत्तों में चुलिए उससां भारत के अंगर नहीं थे साथ उनिया में यह सब हमने भासा सही गीता था तो भासा पाली भासा और बुद्ध बचन हमारे लिए हम आपने लिपी और अपनी भासा उसका महत नहीं समझा इस देश में इस अपने प्रटी पर आप देखिए इसराइल प्रटी पर कैसी उत्पन हुआ उसने अपनी हिब्रु भासा जीवित कर ली और बिस में अधिकांस नोबल प्राइस चोटा सा देश कितनी उंदा तकनीक है हम उसकी तकनीक कहीं नहीं लगते हैं उनकी अपनी संस्क्रती है अपनी लिपी है उसको जीवित किया हमारी भासा की लिपी हमारा भासा कई बेदेसों नहीं जीवित रखा है कई देश बेदेसों को जीवित रखे होगे हैं वहां से हमने पुनावदार लिया है तो तब तक पाली और धंब लिपी को जीवित नहीं कर लेते तब तक आप स्रेष्टा का स्वपान असल नहीं कर सकते अब कितनी भी लड़ाई लड़ने सम्मीदान भी आपको हक नहीं दिला पाए आपको अपना स्रेष्टा का पायदान है उसको अपने प्राता त्योंक साख्षों की दिखना पड़ेगा तो सम्मराट असोक को अभी लेख एक अभी लेख लगवाग इतने जिनकी अभी लेकों की किताब बनाई जाए तो 18-1000 वर्ट ने उसमें उनके इतने वर्ट इतने सब्द लिखे हुए और उसके लगवाद 416 सालवाद संस्कृत वाशा का एक अभी ले भाए भी संस्कृत लिपी में नहीं है और आपको जानकर रहाश्चरे होगा वह अभी लेक है रोद दमन सक्षत्रप्ता उसने लिखवाय था वह अभी लेक वी सम्राट असोके चतुर्दा स्लालेक के नीचे ही लिखा हुए अर्थार लिपी वी सम्राट असोक की लिए और बहुए अभी लिख भी पूंपता संस्कृत लिख नहीं कह सकते वहीं एक फोपचास एडी का है और सम्राट असोकी अभी लिख दो से चाल्यों हो जाते हैं अर्थार्थ 416-410 साल बाद एक अभीलिक मिलता है वो भी धम लिपी मिलता है कालंतर में उन्होंने धम लिपी को साइड लाइन करके संस्कार्ट संस्कार्टिक बासा इजाद की और उस बासा के आदार पर आपके प्रत्शे सब्दों को हिंता प्रदान कर दी उन्हें हिंता बढ़ दी और उन सब्दों को फुकार फुकार के आपने भी माल लिया कि यह हम हीनी है अठारा सो अल्तालिस में महामना जोती लाफ फुले ने जब सिक्षा का सुभारम किया जो हम हिंदी पढ़ रहे हैं एक्चुली या इस हिंदी की जगे काल एक्चुली हमारी जो एक पीडिया के दो पीडिया माल लीजिए उसकी समस्थ पीडियों में मौक्र करूप से पाली का ग्यान मौदूथ था आप अपनी नानी अपनी दाजी को देखिए उनके नामकर देखिया वो सभी की सभी पाली में थे लेकिन हमने सिक्षा का जो कुफिए दिया क्योंकि हम्हें हम मैं हमारे नर्जिया घर इसे क्या हूआ हम हमारे पड़ादा 2000 से जीवत रखे हुए थे 5000 साल से मारा अच्रणव रखे हुए थे उन सब्दों को हमने dönem खतं कर दिया जो पीडी खतं होई वस्ब्स भी खतं हो आप अपनी दादी के नाम सुनीए श्रिया होता था स्रियाप सिरी हो गया स्रियापемонी thi जो मैं लिकता ओगा हूं और पिता का नाम आम ही आम अलमचंद़ जो मैं लिखता हूं अचली मेरे दाधा पुकारते थे थे हुं मैं बाज don you बड़ा मिरे दाधा कम पड़े लेके थे लेके पिताजी कोड़े पड़े लेके त्वहत दून तक आश्चरे मेरा इह अलमा सब्द कहां से आया है। मेरे दादा जी बोले थे अलमा, अलमे। उनका नाम आलम, अभी अलम चदर लिखता हूँ मैं। तो मुझे दमाग में कई बार आए गए उर्दू सब्ध कहां से आ गया हमारे जब मैंने समराट असों के अभी लेक पड़े तो समराट असों का बुद्धी के सलाह लेकर कोसंभी का रानी का उसमें वह हुआ है आल में जब हमारी बैठक शुरू होई थी मानि सुधी राज आराम होते हुए आलाम होते हैं मतलब मेरे पता का सब गरतमान में हैं वो पाली का सब लेकर मुझे मैं असुसद को नहीं पढ़ता समराट असों के अभी लेक। में कहीं से नहींकर तो बढ़ने का समत्किक सलाइल देखेंगे तो वह अभी अविलेक आप कालसी में दोली में लाजा हो जाएगा तो भाई आराम से आलामे मतलब यह कल्चर आज की पीडी में भी हमारी पाली के सब्द उपस्चित हैं लेकिन हम भूल गए हमारे और आप पराणी पीडी में देखिए दादी नानी की पीडी मे आपको मिल जाएंगे जो सब्द हम उप्यों करते हैं कामे अब जाएए गोचर सब्द होता है वोठान होती है वोठान फाली सब्द है वोचर के दो अर्थ है या गाय बिच्रत करें या विक्ष्ण करें वोचर आज भी हमारे राजस सभी लेकों में है जबकि राजस पोific पहल के तुन धार्वरब जानवार एक्षक्टे करके, एग बारी वारी से आदमी जो चराते है तो गोत बोलते है तो गोत पाली सब्ध है वह आज भी जी विदraph 20 अम 낮 मेरी भी तो अर्टी साल है ज हममारे कम भी घुरई जिवित नहीं होगा हमारी जीवित रहना उनका मान कारह था मारल वहलोग थे पढ़ने पुर्टिस्ट और लेकं पुर्ति बंत ठीवाइए आच्रन के दोरा अपने सब्सक्राइब को अपनी भासा को चीवित रखेंगे लेकर एक दो पूइब हैं हमने जो सिक्षा के नाम पर जो पाली से त्याग किया है पाली को त्याग आए उस पर हमारे आने वाली पुरिया नहीं माफ करें इसी उद्देश से बाबा साहब ने 16 वॉलूम लिखा और उसी कई हमारे देश कई साथ ही जुड़े हुए है और वह भबस्त में हो सकता है वह सफाल होगा मुझे पूरी आसा कि मेरे जीवन का लगा सफाल होगा इसी कालांतर में मैंने और उगे सामने हम बहुत क्लोज थे यह धारणा विक्सित की थी कि हम पाली को जन्मानस की भासा में लाएंगे इसको इस्ताफित करने के लिए जो पाली के मूल ग्रंट में आप जाएंगे त्पेटक में जाएंगे या मोगलान की बैकरण को पड़ेंगे तो बहुत टफ पाली लिए आसानी से समझ नहीं आती जो आप करते हैं उन्हें भी बड़ी मुश्क्र समझ में आती ह इसका मकसद यह था कि पाली की हम सरल से सरल्तम सब्द उप्योग करें और जो उप्योग करते थे कि आप भी आराम से समझ जाएं मैं एक पार यहां पर पढ़ना चाहता उन्होंने लिखा हम में दिन चरिया मम मतलब मेरी दिन आप भी सीख जाएंगे आपको लगए हम भी प सब्सानम सभी के लिए सादरंग अभी बादनंग जै भीम नमो बुद्धाय यह बालिका के लिए लिखा हुआ पार्ट है अहंग विशाखा विशाखा सुखदेवे मम संपूरंग नाम अहंग सोलस बसिया बालिका अहंग दससमे बग्गे अज्यनं करोमी मम पितू कसको त सेसंग नाम बिवेको मम मातुआ नाम बिसाखा ता गहनी अहंग पातो बा उठामी उठा हित्वा मात पितूनो दसनं करोमी अनुक कमेण बुद्धंग नमामी ततो एकंग चसकंग जलंग बिवामी ततरंग तँंग पात क्रिया संपादे मी दंट मन्जनंग करोमी मुख दोवो मी बत्थेन मुख पुच्छा मी अंतरण पात भमण भमण करोमी पात भमण प्रात भमण बुद्धा ख्रमन पात भंब्रंग अरोग्यकारी पात बायू सुक्र कारी इस परकार और भी बड़ा पार्ट है जो बारतला वह लिख रहा है भ sevत हैं जो हम उप्योग करते हैं मतलब पाली सिक्षाने के लिए लिए जो सब्सक्रों कर रहे हैं इस इन सब्दों के उपियों के लिए उन्होंने पाली भासा के लिए सिखाने के लिए बहुत बहुत महान कारे कर रहे थे और हमारी जो प्लान था वो लंबा था कि इसमें हम दस्वे और आगे डिगरी क्लास तक ऐसी किताब लाएंगे जिसमें आप नकेवल कॉलेज नकेवल स्कूल में बलकि आप घर बैठकर भी पाली को समझ सकेंगे और पाली को आच्रम ला सकेंगे यदि पाली को आच्रम ला सकेंगे तो अप्तिपटक को औरिगल पाली में पढ़ सकेंगे और जब किसी भी भासा का जो साइथ है पाली भासा का साइथ है भगवान बुद्ध की जो बात है बचन है उसको अधा यदि आप पाली में पढ़ेंगे तो उसका अलग ही है उसका अलग ही महत्व है उसका अलग ही प्रवा पढ़ेंगे तो बुद्धंग शर्णंग अच्छामी आपको बुद्धंग शर्णंग अच्छामी आपको बुद्धंग शर्णंग अच होगे जो मूल तत्वता सब्सका खत्म होगे भाई आप पाली में कहेंगे बुद्धंग उसका अलग ही मैं और उसका जो आपको ब्रैन पूरा बाइबरेट करता है मैं तो यह कहता हूं कि ब्रैन समझ इतनी बीमारियां है पाली के निगहित सब्द है जो डॉट है उसको हूं है तो एहना केवल आपको सामाजिक रूप से बल्कि बैग्गानेक और आप स्वास्त के रूप से भी लापकारी है इस बहासा का उप्योग आपको अपने जिवन में उस सब्दों में जितने आप सब्दों कर सके करना चाहिए और इसी पाली को आप दूसरी बहासा हम जाके पढ़ेंगे तो वह जो मूल हामना थी जो मूल ततु था भाशा का वह सब्द मूल सब्द नहीं रहा जाता इसलिए पाली को अपाली भासा हम पढ़ेंगे और धंब लिपी में जब उसको पढ़ेंगे जो बुद्ध ने कहा है उन बच्चों पर आ सकेंगे कालांतर म है किस्तुमें हमारा पेलान भी है तो पाली हुगा बल्के धं लिपी में भी होगा जिससे हम आगने वाली पीाडियों को एक एक insteadOutे बना कर दें तके यह इस manera हम राटी कुट्स करने में सखफर हो जाते हैं तो मेरा मानना है कि हम बुद्ध हम को हमारे समर सल्सक्र्टी की एक नया जीवन प्रदान करने में सफल हो जाए और जो हमारा ब्रोधी है वो उसके लिए उसके साथ हम डटकर मुकाबलागा रुपाएं तक हमारी लिपी पिरतक होगी और हमारी भासा पिरतक होगी हमारी भासा पिरतक होगी हमारी लिपी पिरतक होगी सवभारी गूप से हम प्रातात्रू साक्षों के आदार पर मुल्ट से भारी होगी और हमारी जो महीमा है हमारे गरंथों की महीमा है समराट असुक के जो अभीलिफों की महीमा है उसकी आदार पर बिस समदाए हमें स्रे तक पादान पर समझाए बठाने तो बाली और धम लिपी बहुत आवश्चक है इस पुस्तक का लिखने के पीशे भी उद्देश यही था और वीदा पीपल के अंत्रे के जो समीती बनाएगे जिए धम लिपी बाली पाली प्रैक्रिक्टि उसका उद्देश यही है कि भविस और आप इसको जन जन दख पहुंचा देगे आपको जो बोडिया उसका नाम लेने के वाश्चा भी नहीए, आप अपनी लियुक्ति करती रहिए में इतनी उचीकश कर दीजिए जिस लायन के बराबरी करी compass बरिये अपने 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 सब्यक्र है हम उसको जाने अन जाने उसको बडावा दे रहे हम उसको हम को उनके जो उन्होंने जो भेरो अत्याचार किये उनको भी गाना गाने किया उसकता नहीं है एकुछ्छी वो कुछ एक भीडी पीडी पर से सक्राइब है आपको मिसर तक मिलते हैं तो हमारा जो राज था और सीमेच छेत्र में नहीं था हुट बुष्टतर चेत्रवाथा जो ब्रोदी है उसकी रसासक हमें कहीं देखने को नहीं मिलते हैं रियास्तों में देखने को मिलते हैं चोटे-चोटे कस्वों में देखने को मिलते हैं तो तुलना को कई होगी नहीं सकती है उसकी हमें ना तो बात करने के वह सकता है हमें अपने पालिस आदार पर जो हमारा ग्यान है जो हमारा विक्यान विश्वद्दाय ने हमारा ग्यान संजो कर रखा है उन हमारे साइथ की अधर पर हमें हमें स्रेष्ट सिताफिक होना है हमें अपना बिर्दी का आलापेंगे आप अपने आεια se से अन्रोद है कि आप पाले के आदार पर हमारे प्रातन इत्यास के आदार पर हमारे प्रातन की सक्ष के आदार पर यह आप अपने आप में लाई है फील की दिये कि मैं स्रेश्ट हूँ मेरे मेरे बंसजों स्रेश्ट तक भाग रहें मेरे बंसजों ने दूसरे लोगों को लि परिवारब्र बसक्राइब को सभासापर्यवार्यवार को सब्सक्राद करता पर्चाली रिप्सरानी प्रद्व मिल्सक्राग refers बास निद्व नपयान आपको टमल müsका ही से निद्व मेरी प्जाँज निद्वी से वेस से इस पर पढ़ने ना केवल हमें बासाई अदर पर हंदी वास्ट करेगी बलकि हमारे साउथ के भाईयों को भी हम से लिए जब यह पढ़ेंगे कि उनकी तम तमिल लिपी की जनिनी है तमिल लिपी की मदर स्क्रिप्ट है और आज तमिल लिपी के आप देखेंगे इसके बहुत राउंड राउं कि बितना स्वात हो तो यह हमें न खेबल साय्तिक नूप से बलकि दादमिल के नूप से भी साउथ साउथ के बाई बंगूँं को वह हम से जोड़ेंगी तो हम इस लिपी के आधार पर पर पाली वहस्टा के आधार पर जो पूरगा पूरा इत्यास ही बाज़ा की हरा रहा ह हम पुना स्रेष्टा को पाइदान पर खड़े हो सकते हैं तो आप समता की बात करने की आउसकता ही नहीं पड़ेगी जो आगंतिक है वह खुद आपने पास आएगा चलके कि आप समता की समता कर हम तैयार समता करने के तब आप उस पोजिशन में होंगे कि हमें समझाता करना एकि लिए आपके पास प्राता तो सक्ष है आपके साथ है तो आपको समता के लिए सीधी लड़ाई नहीं लड़नी है आपको प्राता है तो सक्ष की उपर लेते हुए आपको तब आट्रमेटिक वो खुद चलकर आपके पास आएगा आपको जागने की जुरूद नहीं होगी एतियास भी कहता है सक्ष भी कहते हैं हमारे पुर्खे भी कहते आएं और भही बात हमको मानना है भही बीदा पीप जो डिया पर पाबंद ही लगाई है लेकिन आपकी संस्कृति से काया हो गया आप तो अन्यों मान लिया आप अच्छी बात है जो नहीं बुद्ध कहते हैं क्यों बुद्ध मना करते हैं लेसुन खाने के लिए जो हार घ्रण करते थे उसके बाद देष ना कंपल सरी भिक्क बोजन ग्रेंड करेंगा पर देशन कम पर साली एक उसको जो जो चुका ना है जाए दिए लेस्वन खाएगा लेस्वन खाकर जो पासमार बैठे हैं उपासर बैठे हैं लेस्वन के स्मेल से वो बिचले थोंगे इसलिए बुद्ध ने कहा खाना काने कि उसमें आपको आपको प्राश्चित कर लेंगे प्राश्चित करने के बाद आपको माफ कर दिएगे पाली मैं थोड़ा सा लंबा खिच रहा हूंगे ज्यादा हो तो बता दीजीगा मैं थोड़ा एक पॉंट लेना चाहे रहा हूं उसमें अपोसत कंपल सरी थे उसमें हर 15 दिन बाद पाथी मोख ना केवल भिखु भिखुनियों की कंपल लिए कंपल सरी था बलकि उपासा को अचया travelling कहा है जो हमारे पास थी विखु भिखु भिखु को भिखु का अलग या अलग जखा सभी कोई कम्पल सरी था पाती मोग करना पाती मोग क्या था पाती मोग ली चार तिफिया थी पूड मासी अमावस की पहले की चतोरदर्सी ऐस्टमी और पृति पदर इसका अर्थी था यहादी मैं समाद में में रहए हुए सिसाइटी में रह रहा हुए उपासिक और पांसी का संग के विक्वू जो विनबैक्व और के हर 25 दन में मुझे है कि क्गण मैं मैंने को आपकर निध्डेख इस प्रकार भिक्वुनी संग का विक्वु संग में विक्वु अपना रखेगा आप समझ यह इस तरह की विवस्ता आज प्रिचलन में होती तो आज अपराद होते हैं अपराद होई नहीं सकते हर 15 दिन में इस आपको संग के सामने उपसे दोना पड़ रहा है निए नविए ने भी विवस्ता है समराड असोक ने लिखवाएं तो राजनेतिक नहीं है समराड असोक उस लालेक में लिखते हैं कि इन सलालेकों को हर चतुर मास में आपको पढ़ना है आपको सुनना है उसमें लिखा हुए उनमें पालन करना है तो यह भगवान बुद्ध का जो बिने पिटक है जो बिने पिटक को ही सम्राट असों का आगे बढ़ाती है कलंतर में और आगे रहता है लेकिन हमारे बर्तमान समय में ना हमारे पास अपना खुद का बिने पिटक है उसकी आधार पर भी हम सम्मिधान के आधार पर भी यह अपना लाइफ को अपने आच्छनों को सुदार है तो अभी भी हम कुछ हद तक वो उस स्टेज़ पहुंश सकते हैं जहां से हमारे पूरवजों ने जह का देना शुरुआत की ती जहां से देशना देना शुरुआत की लंबा हो गया है बहुत और मैं आज इस पुस्तक का जो बिमोचन चल रहा है कर रहा हूंग एक्छली और किताब साथ मेरे हाथ में यह हूं के पास होगी तो इस किताब के माद्दम से आप बाली भासा ही नह इस बुक में जो हम समिदान की उद्दिषका पड़ते हैं इस वीं तो मैं कोसिस्क कर बशार करें कभी कम हम पाली भासा में भी उद्दिषका का बाचान करंद करें. आप लोग उसको प्रिंड कर लेजिए, आप लोग इसको पढ़ा कर देंगे, तो इसमें हमने धमलिपी स है इसमें आपकी वैक अपना बढ़माला है मातरा है आपका इसमें हमने सम्राटसों को सब्सक्राइब किया है संख्या है और इसमें आप ठी शरण भी हमने धम लिपी और पाले में यहां पर दिया हुआ है और नदीयों के नाम है कुछ धंपत गाथाई भी हमने दम लिपी में लिखी है मतलब हम आपको जो और इतियास था आपको वहाँ पर ले जाने की कॉसिस करेंगी और यदि कुछ छात्र इस किताब को नहीं खरीच सकते हैं हम उनको निश्वन की उफलब्द कराएंगी हमने वेश्टर रखेंगी हम दान से इन पुस्तकों को करवाएंगी कीमत नन्यानुवर रुपए रखी गई है यह पुस्तक आपको साथ रुपए में मुफलब्द हो जाएगी यह कोई दस किताब एकटी पर्चेज करेगा जहां सम्राटर सुपद गए थे उसका इसमाने अनुवाद लिए तो पहले हुए उससे कोच बदलाव करने की आव सकता है इसवा है उन अनुवादों का जो रिफरेंस बासा ली गई यह संस्क्रिप्ट में बहुत सब्दों का इस प्राकर्टिक बासा पाली वासा के तो समराडसू के सलालेकों को भी पुना अनुवाद करने की आवसकता है बहुत आवसकता है मैंने बहुत से सलालेकों में बहुत तुरूटिया निकाली है इस प्रकार जो सब्द है ना कि अच्छा को बुरा कह दिया मतलब जो स्रेश्ट था उसको घ्रिंडत कर दिया मतलब आर्थों में इतनी अधिक बिन्निता कर दिया कैसे कर दिया कि अंग्रेजों ने जो रिफरेंस वासा क्रूब में संस्कृट को चुरा क्योंकि आपकी हमारे पड़े लोग तो होते नहीं थे पाली वासा थी नहीं तो संस्कृट लिया और संस्कृट के बहुत से सब जो निगेटिव भरे हुए थे निगेटिव सब्द उसमें आ गए और जो आर्थ का अनवाद किया तो मुझे ताज्व हुआ हैरत हुई कि हम जो कुछ अभी लेक जो अठारा सो चौवन में गनिंगम ने प्रकासित किये थे अठारा सो चौवन से लगवावी तक सतर साल से हम उल्टे पढ़ते आरे उल्टा पढ़ते आरे यह हमारी मूखता है बाबा सामने हमें सक्षा का अदिकार दिया बाबा महामना जो अत्री वाफल हम 1831 में सक्षित कर गए हमारी तो पीडिया नों ध्यान नहीं दिया है हम ज आपके पास मैं भासा का ग्यान नहीं नहीं और आपकी पीडिया भी डोते ही रहेंगी आप नहीं जागे और वो जो जो अनुबाद हुए है वो अनुबाद सही नहीं है मैंने बहुत रूडिया निकाली कुछ अनुबादों में तो मुझे इतनी हैरानी होई हसी आई जब बहुत में आपको पड़ाऊंगा आप भी हसेंगे आपको अनुबाद की तूटी रही है तो आपकी हमारी ये महती जवाबदारी बनती है मौले करता प्रता है कि पाली और धमलीपी को पुना जीवित करना है और आप इस बासा को बिना जीवित किये, इस धंब लिपी को बिना जीवित किये, आप सरेश्टा का पादा नहीं छू सकते, फिर लिखकर रख लीजिए, बिना अपनी बासा के, बिना अपनी लिपी के कितना भी लड़ाई लड़ लीजिए, आप नहीं कर सकते, आप अंग्र झी वाथान नहीं ज间 जो आ पोती में आ सकता है जो हमारे पंजाभी सब्हें सकता है पंजाब के हैड़े क्यों लोटना पड़ेगा अपने लिप्भी क्यों लोटना पड़ेगा मैं मैं चाहूंगा आप सभी लोग इस सीखें और पाली जहां भी आपको लगता है जो हमारा बाड़ से गुरुप भी बना हुआ है निसुल को हम उसमें सखाते हैं मेरा एक चैनल भी धम लिपीचा उस पर आप क्लिक करेंगे यूट्यूब चैनल मिल जाएंगे या और भी जिग्यास है तो आप मुझे बताएंगे आपको प्रस्तुत कर दूँगा ये वीडियो बनाकर आपने यूट्यूब को चैनल पर डाल दिए जी जी मोतिला सर मैं डॉक्टर आरे स्वामी लखनाव से बोल रहा हूं जी बताएं सर यह जो डाकुमे स्वार्ड का सब्दों प्रकर है हम लिए लेट वी हमारी वासा का सब्द नहीं है स्वर्वी हमारी सब्दने हुश्छ फीलनि निर्वार कर सकते निर्वार से चोड़ सकते हो इसको तो आपके लोग हैं वो आप पे अच्छी तरश्टिस में देखेंगे आप उनकी संस्कृति को ले रहे हैं तो आप उनकी आगे घ्रेण करने वाले होगा या चक होगा जब आपने सब्सक्राइब करेंगे तब आपको फीलोगा प्राउड फीलोगा और हमारी पाली बहसा के स अग्रेजी बहुत अग्रेजी के सब पाली में नहीं आए यह आप ध्यान रख जी इसको अपने डाकुमेंट में हम करना चाहें तो कैसे करेंगे अपने जो उसकी अलग प्रिक्री है है अनिप्रत कर दीजिए उसकी अलग डॉक्मेंट पर चैन्ज करने की बात करना है तो करने की अलग डिजये तो सकते हैं की हमारे लिए हम वह दी कहना है तो हम से ज्यादा समयधान की रूप से नियम के रूप से हम ज्यादा पर कोई हैं यह नहीं इस भारत देष में लेकिन परेशान है कि हम लोग ग्यान नहीं है हमारे और ने अधिकारों पर चाम को आपको अच्छी अच्छा करना में अपने नियमों को अपने बिद्दानों को ग्यान को बाबास अच्छी व्हुस्ता करके गए उनको पढ़ना है लेकर पढ़ना भी भूह जाते हैं पढ़ते में जबकि बावा साब इतना अधिक पढ़ते थे उसे ग्रेंड करकि हम अपने गौर्ण में लाइब्रिरी बनाएं पुस्तक है दान करें जो जरूर नहीं यही पुस्तक खरीदें जो पुस्तक बजार में अप्राओं जो अच्छे सची पुस्तक आपको लगती हैं और उनको बा परान मैंने साची के जितने भी छोड़े चोड़े अभी लेख हैं उनका उन पर रिसर्च के द्वरान पाया कि साची जो वह विस्वरासा सूची में सामिल है उसकी बेदी काम है उन्ताली ट्वटीनाइन सिलाफ पर्टिकाए उल्टी लगी है यह उन्यस तो साथ में जब मुझती मैं किसी जानता है बहुए हमारा मौलिक दायत आपका के आने वाली ठिडी का विदायत है कि हमारी सन्सकृति को और हमattered हमें रखना है को अधिकार नहीं था उन्होंने और ली इत्यास के याद रखा और ली पाली वासा रखी यहां तक लेखिया है दोजार साथ कर जब हमें महामन्हा जो दिए पले वावासां बैठकर जह हमें अधिकार देगा सिक्षा का तो हम जो हम जब हमने कताव खुलना पने हैं हमारी ना में सीखें उसका प्रिचार करें हर जगे अशुक के अभी लिखों को आगे ले जाए तब अब आगे ले जाएंगे जो आगनतुक संस्कृती है और आप से बैक फूट पे जाएंगे को भड कि बहुत यां जीन có मतीलाइल जी तरफ हैं जी बतासों किया अ कि तरफ सकते हैं आप बिल्कुल बिल्कुल की निए शॉक्त संवाज की प्रोपर भिवादी हमारी प्रोपरटी नहीं है आप बिल्कुल चाहएं पाली ओ दंदितिक्क ली काम कर रहे हम आपके साथ इस मेरा कोई अधिकार नहीं है जो इसका पैसावी आता नहीं हो तो दिख रहां तो हम अर्याना की त्रफ से भारत देश के इसको लेना चाहे तो आप इसको ले सकते हैं और उसको शाप सकते हैं कोई परिशाइन देए ठीक है थैंक तू बिलकुल शादुबाद आपको शादुबाद मुझे अच्छा लगा और सबसे पहले मैं आपको और मानिया अमरित लाल जी जो आज हमारे बीच इस दुनिया में नहीं है मैं उनको उनके परिवार के सदस्यों को बढ़ाई दूँगा है इस महत्तकून काम के लिए और इस पर चर्चा तो अक्सर चली होगी कि आप एक किताब ला रहे हैं उस पर काम कर रहे हैं और आज ये हमारे लिए पुशी की बात है इत्फाक से मैं भी आज पूरे एक महीने बाद आज वीदा पीपल से चुड़ा हुए पिसली छे सितंबर की जो मीटिंग थी वो मैंने अटेंड की दियो उसके बाद मेरे घर में एक आगसा हुआ उसकी वजह से मैं जुड़ नहीं पाया आपकी किताब तो अभी हमें हमारे पास नहीं आई है लेकिन आपकी किताब से मुझे वाक्या याद आ रहा है बहुत महतकून मेरे पास कितना समय है मोतिलाल्दी में उसी आप ले सकते दसमट ले सकते हैं मेरा एक इंट्रिव्यू था जहां मैं आज कल नोकरी कर रहा हूं सीजियो कॉंप्लेक्स में कभी एससी में एक प्राध्यापक के लिए मेरा एक इंट्रिव्यू हुआ था और उस इंट्रिव्यू में मैं लगबग आखरी सदस्च्च था मुझे पता था कि मेरा तो कुछ सेलेक्शन होना नहीं है ना मुझे कहीं जोइन करना है लेकिन मेरी बड़ी तमन्ना थी कि मैं कहीं बच्चों को पढ़ा हूं और मैं किसी यूनिवर्स्टी में अपना जोबदान दूए उसी के कड़ी में मेरे एक जब मैं गत्विदियों को नजर रखने के लिए रखते गए तो उनमें से एक सदस्चे को मैं पहचानता था आज वो नहीं है क्योंकि भाशा विज्ञान और धमलिपी की कुस्तक है तो एक प्रोफेसर आशो कालरा हुआ करते थे भाशा वित्ते वड़े अच्छे इस तरह से हमारे आज कल मानिय राजंदर है उन्होंने मुझसे एक सवाल पूछा के संस्कृत के बारे में आपका क्या ख्याल है मैंने कहा कि संस्कृत एक मरी हुई भाशा है और जैसे ही मैंने उन्हें ये कहा तो ऐसा लगा जैसे उनकी कुर्सी के नीचे किसी ने कांटे बिचा दिये हैं और एकदम वो चारों के चारों कुर्सी से ऐसे बिद के जैसे मैंने कोई अपराद किया कि मझे कहते हैं और ज不要 कृवस्छाने कृस्टह सकते हुए कि मैंने का कि सिद्ध कर सकता हूं वह मैं सिद्ध करते hack realidad करते मेरे इंट्रिवीड साजिन का किसी का दो मिनट किस का तीन मिनट पांच मिनट हुआ तो मेरा इंटर्वू सत्ताइस मिनट हुआ और बाद में मेरा ही सेलक्षा वह अलग बात है कि मैंने वह जोइन नहीं कि कुछ लोगों की कुछ विशिष्ट लोगों की भाशा थी और विशिष्ट लोगों की भाशा जो है वो कभी भी जनता की भाशा नहीं होते हैं वह हमेशा मरी हुई हो इस बात पर वह बड़ी लंबी बहस चली और उस बहस को मैं आज आपके सामने इसलिए शेयर करने में साज अगर किसी समाज की, संस्कृति की या किसी समाज को आपको गुलाम बनाना है, तो सबसे पहले उसकी भाषा और संस्कृति को आप तोड मरोड दीजिए, तो स्थितिया बहुत आसान हो जाएं. बात बिल्कुल सही है, आज के संदर्भ में इसे हम अंग्रे जी के संदर्भ में देख सकते हैं, ठीक वैसे ही जैसे प्रहमन और एक अचूत होता है, ऐसा मैं महसूस करता हूं. दूसरे एक महत्वों बात दिये है, कि वीदा पीपल से जुड़ने के बाद और फाई सुथी राज जिसे लगातार समवाद होने के बाद, ऐसा महसूस हुआ कि हमारी जो भाशा थी, जो भासा जिसे हम बोते हैं, उसमें बहुत सारे ऐसे अक्षर हमारे बीच नहीं थे, जो बाद में जो रहे हैं, जैसे मैं अपनी बात को फिर तुबारा से सद्वीदा आपके साथ रखना चाहूंगा, हम लोग कहते हैं कि जब आप कोई मकान बनाते हैं, तो सबसे पहले ही टोड़े हाते हैं, बाद में मकान बनता है, और मकान जो है, अगर वो लोग दावा करते ह बहुत बड़ा मकाम है, बहुत बड़ा मकान है, तो जहर सी बात है कि सलस्के से पहले जो भाशा है थी जैसे पाली है, प्राकरत है, या पुपरंश है, वो जहर सी बात है, वो पहले थी और हम उन भाशाओं को आज की जो भाशा है, उनकी एक मा के रूप मैं कह सकते हैं, य दूसरे महत्वपून बात यह है कि पाली हमारे धम की भाशा थी जो पूरा बहुत धम है जो पूरा बहुत धम से भी पहले की जो महुंचोड़ड़ो और हडपा की जहुँचर्चाय करते हैं तो उन लोगों की भाशा है थी वह उसमें बहुत सारे ऐसे अक्षर आज नहीं है भी हमारे धी जो बाद में जोड़े के जो चीज बाद में जोड़ी के तो चाहर सी बात है वो पूराणी कैसे हो सकते हैं बाली अपने आप में पूराणी भाशा है और एक शबद एक जो अक्षर है अप देखे पाली का जन्म जो है बिहार अंचल में होता है लेकिन उसका धेक अक्षर अणा उसको जो उसका आयाम मिलता है वो बन्जाब में जयाए करके देखिए। पंजाब में बिना अणा के का आप इंगर आनना की सब्सक्राण। दूसरा एक शब्द जो अड्याय है जिसे हम आप तोब पर शारत गाल का जीस हम co यारि के जो नाला टाइप उता था उसे हम गाउंधियात में खाल बोलते हैं हमारे हिंदी में गाउंधियात में वो जो अड़ाय शब्द है जो अक्षर है वो मराथी का बहुत ही जीवनत अक्षर और इन लोगों ने क्या साजिस की कि पहले हिंदी के जो टाइप रैटर हमें उनने गाईब गायब करती है यह भाशा के साज के संस्क्रिति के स्थर पर बड़ा बहाल खाले है है हमें इस बात की बेहत्व में खुशी है और महत्पून रचना हमारे पीछ आए और इस बात की पूरी उम्मीद है कि ये जन जन के बीच एक नया आयाम पे करेगी साथ ही मैं अपने वीद पीपल के सभी साथियों पे अन्रोग करूगा कि हम लोग पाली भाशा अध्धन और संस्कृति पर एक अकादमी बनाएं और उस अकादमी को कम से कम दिल्ली उसका केंद्र बने हैं ऐसा हम लोग कोशिश करें उसके लिए जो भी संसाधन जुटाने होगा उसमें हम लोग साथ रहेंगे हम से जो भी सहे होगोगा हम लोग उसका साथ होगे एक बर फिर मैं आपको बढ़ाई दूगा आपको अमरी कलाल जी के परिवार के लोगों को बढ़ाई दूगा और मुपी लाल जी आपको बढ़ाई दूगा और सभी वीद अपीपल के सभी साथियों को बढ़ाई दूगा है, जैसे कि मैंने बताए एक में अएने बादा आया हूँ तो कुछ हमारे बीच बहुत नए सात्य मैं आज देख रहा हूँ नए सात्यूं के नाब है बढ़ा अच्छा लग रहा है, कुछ बुरारे सात्य इसमाज मैं देख रहा हूं, नहीं है यह चर्चा बात में जारी रहेगी, इस पर हम बात में विचार करेंगे, आपका सब का साधुवाद और मुतिलाल जी, आपने मुझे आवंत्रित किया, सबे दिया, मैं आपका आपारी हूँ, सभी का साधुवाद, जैवी नमुकूत है. बहुत बहुत साधुवाद, साधुवाद. सर मुतिलाल सर, मैं एक क्यों रही पूछ सकता हूँ? बिलकुल, बिलकुल सर, बिलकुल पूछ सकता हूँ. और लज़ शब्द को जान बुचकर, साजिश बनाकर वो इससे हाटा दिया गया है, अलफाबेट से. तो ये जो लज़ शब्द और किस-किस भाषा में आता है, सर? मेरे से बात कर रहे है, सर? ने, मैं तन्म सर से पूछ रहा हूँ. सुदेश कुमार्श. साज शीदेश से और भी कई ऐसे शब्देश, हमारे अहां जो श्लोक वाला श्यह हैा, ये कम कम होता था, वो सीधे-सीदे जैसे मेरे नाम में जो है, उसमें आप देखते हैं, आपका नाम रमेस कटके है, तो रमेस में जो जो पादका जो अक्षा है, से, वो नहीं था उसम बोलता है तो यग्य जो गय नहीं था उसमें यह यह जो रख्षार यह भी बाद की देर हैं जब आप इस पर अनुसंधान होगा और इस पर होगा तो पताचा रएगा कि उन्होंने बहुत सारी चीजें हमारी गड़म-गड़ कर दी यह बड़ी इंट्रस्टिंग भी है बहुत अबुची कर भी है लेकिन इस पर हम लोगों को सबको काम करना पड़ेगा जैसे मैंने छोटा सा सुझाओ दिया है अब यह सभी साथियों को यह हम पूरे नौर्थ इंडिया में क सारकारों की तरफ ना देखें बलके हम अपने प्रयासों से यह काम करें जैसे अभी आधर निये करमदीर जी ने एक बात कही है कि हम लोग इस किताब को च्छापें तो इस तरह के और बहुत सारे काम हैं इस पर हम लोग सामुझ दोर पर काम कर सकते हैं हम भी सर इसको मराठी में अनुवादित करना चाहते है अगर आपकी इजाज़त पो तो बिलकुल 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 हाज जोड़ा और बताना चाहूंगा जो लाग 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 शब्दों है पाली मैं भी लाग है इसलिए उसलिए ना महार महारठी वह बहुत करीब पाली जो महार सभ्द ऐसा को ग्यान नहीं होगा महार सबसे पुराना सब्द हम्में बहुत के इस्तूपर मिलता है महार महारत्ध से आया हूँ मराठी है कि महाराथ की जो दो जातिया है एक मराथा है दूसरी महार है तो इसका उदम जो यह है उदय पहले बाद में साजिश के तरह बहुत बात का है महार बहुत प्रवान है महार महाराथ सब्सक्राइब कि नाम प्रण गॉद केнейरे महाराश सब्सक्राइब तो प्रव पूरा उत्राखंड दो हिस्सों में बटा हुआ है एक है जहां पर नदी जहां पर नाले बहुत है तो जो नाले जो शब्द था वो नाले नहीं था वो नाले था वो जैसे जो आपने पाली में कहा और मराठी में और हमारे हैं अक्षर बोला जाता था तो वहां में गुम खाल नहीं है वो खाल है वो इसी तरह से जो ताल था वो भी ताल है वहां जब आप उसका अध्यान करेंगे या उस तरफ जाएंगे तो आपको बहुत सारी चीजों की जानकारी मिलेगी यह बड़ी आपने बहुती रोचक जानकारी दिये है और इतने विस्तार से हम लोग उने इस पर चर्चा की मेरे एक निवेदन ये भी है का हमारे जो एक अन्य भाशावीद है राजिंद्र प्रुसास सिंग जी अगर किसी तरह से उनसे भी संपर्क हो सके तो हम लोग मिलकर कुछ काम और हम लोग चर्टा मिलक के बाड़े में जैसे बाबा साब ने इतना सारा समय निकाल कर पालि के उपर बहुत ध्यान दिया और हम अगर इसको बढ़ाव देते हैं तो हमारा कल्चर इस्टेबलिश हो सकता है जैसा कि हमलता बहन जी नहीं कहा है कि वो तो पहले आपकी लैंग्वेज को ही अटेक कर देते हैं और वो आपके उपर गुलामी थोप देते हैं तो यह पाली का जो किसे अफरीकन के बारे में बताए तो उसका किताब का रेफरेंस मिलेगा हमें वो अफरीकन राइटर जो है जो उसने बताए है अचा उसका किताब का टाइटल और वो अगर क्या डाल सकते तो हम नेट से उसमें देख सकते हैं तो परियार जी आपका तो टाइम था लेकिन सारा सिस्टम ऐसा बढ़ा कि लाल सिल्टारा आज बहुत दिन बाद मैं आप सब लोग देख पा रहा हूँ जी जी का थोड़ा वक्ते विए यह था कि कुछ बुद्धिस्ट जो है हिस्ट्री थोड़ी हर्याना और एड्जोइनिंग एरिया के पे इनको कुछ बोलना था बूलवादी जी अभी तो है अभी समय है बुलवाईए मैं चाहूँ को यह बुलाज संग पाद है एक दो बक्त करनी जा रहे है जी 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 डॉट्टर लाल सिंग जी आ जायें जी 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 वीदी पीपल के सभी साथियों से इसको बहुत-बहुत साथ वद बहुत बहुत ही जैभीम नमा पुद्धा है और आज बहुत ही विचार पूरवक्न चरचा हुई है तो इतनी संदर सं इतनी बीदा प्रिपल के लिए आज बहुत अच्छा दिन है सब बदाई के पात्र है कि मोति लाल जी वह रहा हमारा जो एक बहुत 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 बहुत धर्म का बहुत बड़ा केंदर रहा है और जिधर भी निकलते हैं उधर बहुत संस्कृति के नजर आती है बहुत कुछ वहाँ पर खुदाई में भी मिला है हर शहर में तक्रिब है वहां हम भगवान बुद्ध का मेरट से मेरट में हसना पूरि है वहां से दिली और दिली से रोतक रोतक से लाली होते हुए हिसार और हिसार से यमना नगर जाने का उनका दिव्यावदान जो गरंत स्री लंका से परकासी तो इसमें ये जानकारी पूरी मिलती है कि भगवान पुद्श्वाम हर्याना में आये थे और इन शहरों में वो खुद गए थे टोपरा वो जगह है यमना नगर के पास जहां असोक स्थंब पहले मौजूद था लेकिन उसको दिल्ली में लाया गया और उस पर जो सिलालेख लिखे हुए हैं पाली भ में अनुआद किया है पुरे सिलालेकों को और बुख प्रकासित किये तो भगवान दिल्ली से लाली गए रोतक गए रोतक में बहुत बड़ा केंदर विक्सित हुआ जो खोकरा कोट के नाम से भी जाना जाता है बहुत वहां पर अभी टूटा फूटा पड़ा हुआ है और वहां पर एक असोक स्तंब असोक स्तूप आज भी मौजूद है मैंने काफी लिखा उसके बारे में पुरातत वी भाग भी उसको स्रक्षित किया जाए तो रोतक में म्यूजियम भी है वहां पर जो स्तंब पे लगने वाले स्तूप के पथर होते थे वो भी मैंने खुदाई की और वहां रोतक का जो संग्राले उसमें उनको जमा करवाया हुआ है रोतक से आगे हिसार लाहली गाओं होते हुए गए तो लाहली के इतिहास को भी जिंदा रखने के लिए सतना रहन गोहिंका जी ने वहां पर विपशना केंदर स्तापित किया है लाली गाओं में वहां के जाट समदाए के लोगों ने उसमें भाग लिया और वहां पर आज दस दिविशे सिविर कायजन किया जा रहा है लाहली गाओं रोतक से जब आप हिसार जाते हैं हिसार स्वम भगवान बुद आये थे और भगवान बुद ने वहां पर कुछ तेहरा ऐसे अलग-लग वि प्रित्रों में उन सबको भगवान ने अग्र की उपादी दी उस अग्र से अग्रवाल संपरदाय के स्थापना हुई यह एसन गोयंका जी ने भी अपने एक पत्र में यह लिक्षप च्छपा था तो इस परकार अग्रा अग्रवा जो शेर है वह भगवान ने जो अग्र क की उपादी दी उसे वह सेर का नाम पड़ा और उसी से वह अग्रवाल समाज के स्थापना हुई और वह बहुत बड़ा छित्र है कई मिलों में फैला हुआ हुआ पर आप स्तूप है मेडिटेशन सेल्स हैं वह आप जाके देख सकते हैं हिसार में असोख स्थांब है जो हिसार के बाद आप यमना नगर में जाएं तो यहान सांग ने वहाँ दस स्थांग का जिए कर दो एक स्थांगी तो खुदाई हो गई है और प्रातत्विवाग ने उसको बहुत अच्छी तरह से मेंटेंड किया हुआ है तो जो भी लोग यमना नगर जाएं तो उस स्थां यमना नगर से तीस किलो मीटर आगे आदी बद्री एक जगह हैं आदी बद्री में बहुत स्थांग और बहुत विहार खुदाई में मिले हैं और वहाँ पर म्यूजियम भी बनाया गया है जो चीज़ें भी बहुत साहित की वहाँ पर उपलब्द हुई थी वह यमना नगर के उस आदी बद्री स्थान में उनको सुरक्षित रखा गया है आप आदी बद्री से आप दिली से एक बस भी जाती है सीदी जो लोग देखने चाहने चाहें वो सीदा बस से देखके रात तक वापिस भी आ सकते हैं तो उसके अलावा जो विपशना केंदर स्थापित उसका नाम धम पठान रखा गया है जो रोतक में धम केंदर बना है उसका नाम धम हितकारी रखा गया है जो सोना में विपशना केंदर बना है उसका नाम धम सोत रखा गया है और जो हस्तनापूर में बहुत केंदर बना है उसका नाम धम सुधा रखा गया है तो आप देख कर रहे हैं यह भी एक मेटव बात है धम के परचार परसार के लिए और धम को मेटव देने के लिए तो जो दिव्यादान गरंथ है स्री लंका का उसमें यह अन्य जानकारी एत्यासी ग्रूप से मिलती है जो यमना नगर के पास में गाव टोपरा है टोपरा में जहां पर तेहरवी स्थापदी में खुदाई में जो स्तूप स्थम्ब मिला था तो उस स्थम्ब को दिल्ली में लाके लगाया गया लेकिन वहां की एक सरपंच ने कुछ साल पहले रामकली सरपंच एक जाटनी उसने इतना प्रियास किया कि जो दिल्ली टोपरा स्थूप स्थम्ब लाया गया उसको वापिस हमारे गावं में दिया गया वापिस दिया जाए और उसने वहां धरना भी दिया कई साल उसके लगातार प्रियासों ने सरकार को मजबूर होना पड़ा कि पचास करोड़ रूपे कि हम स्थम्भ तो वापिस नहीं दे सकते लेकिन पचास करोड़ रूपे प्रास भी भागने सेंक्शन कि कि ऐसा इस तूप हम दूसरा बना सकते हैं लेक पर एक असोग धर्म सहालवी बहुत बड़ी सम्राथ असोग के नाम से बन चूकी है और महां पर एक बहुत बड़ा धम चक्र लगाया गया है जो इंडिया में आज सबसे बड़ा धम चक्र है वह टोपरा जगहें में आप जाएं तो इस तरह से हमारे हर्याना में दुबार से जाग रहा है और उसे बाइन को भी हम अनुवाद करते हैं जो साथी बहुत साइट को समझना या पढ़ना चाहते हैं वो ताइवान एक ऐसा देश है जिसने बहुत साइट को विस्व की सभी वासा में अनुवाद किया है और वो मुफत में फ्री आप उनको लिखें तो वो साइट आपको भेज सकते हैं ताइवान में में चीन गया तो चीन के हर बहुत विहारों में ताइवान का फ्री दिया हुआ साइट बहुत विहारों में भरा पड़ा है आप जिस देश में भी जाएंगे ताइवान का छपा हुआ उनकी भाशा में आप भी जिसको चाह यह तो इस प्रकार हर्याना के काफी जो जितने भी शहर हैं उन में बहुत धर्म जाग रहा है विपस्टना से भी जागा है और इन विपस्टना केंद्रों में पूरी जैसे एक बहुत विहार होता है उसकी तरह से सारी प्रग्या की सील की और समाधी के ज्यान की एक पुछले मैंने बहुत मोटी मोटी बात ही बताई है फिर कभी समय मिलेगा तो एक एक केंद्र की बहुत डिटेल जानकारी आपको देंगे आपने समय दिया सुना आप सबका मैं बहुत-बहुत साधुवाद करते हुए अपने वाने को विराम देता हूं जैविम नमों बु भी है यह बूद भूमी हरियाना इसमें हरियाना के लगवग बर्दी साइट्स है वह लग सारी है थोड़ी एक्स्प्लेंड की वी है उसमें इस फोटोग्राप्स दिये हैं एविटेंस के तोर पे आप आप यह हैं किस की जगएं किस की शहर में क्या क्या चीज़े हैं वो इसमें पूर एविडेंस के साथी हैं सभी शहरों के फोटोग्राप्स भी लेकर दिना आदी बदरी से एक मिला था यह बुद्धा का स्टैट्टू जिस पे गॉल्ड उस समय का समय का गॉल्ड इस पे प्रिंट किया हुआ था इसको सिम्ला के मेजियम में भेज़ दिया गया है कोई सिम्ला कोई आदी बदरी का जो बुद्धा का स्टैटू गॉल्डन कोटिड था उसको देख सकते हैं धी थैंक्यू और कुछ पूटे चाहें हरियांदारी के लिए बारे में और एक एक जानकारी और देखाम जितने बड़े बड़े प्राचिनस तो बहुत हरिया रमे में मिले वो कुसान राजाओं के समय के हैं जास आत तो कुसान राजाओं ने धम का बहुत परचार किया था और जोब ही यह हमारा करो राष्तियमाड था उस राष्टिये के ऊपर वह विआ साल कुषान कालिन स्थ्यू पर घंद कुसान राजा विसंद अब यह जांकारि से अधिक्छ मौनि ठीक है और कोई क्वेस्टिन किसीमें को कर दो कि कि नीठी की को है वाली सब्दे भगु का माने होता है जिस मनुस ने तप करके और तीन चीजों से जिसने रगद्वेस और महोग जिसमें भगन हो गया है उस भगन से भगवान कहलाता है अनिता मैं शुरू कर दो तबी जिसमान का तजसर कुन मेरा सप्रेम जैभी और नमगुदाई जैभी नमगुदाई जैभी जो इस पीपल जो प्रोग्राम है जो उपक्रम है जिसे हम चुड़े हैं कि मुझे बहुत खुशी है कि हम सब लोग हमारा इतना महत्वपूर्ण जो कार्य है समाज के परती हम यहां पर कर रहे हैं तो सबसे पहले मैं कारेकरण की शुरुवात करने से पहले आज के सभीधान के प्रास्तविका जो वाचन है वह मैं सनमानय सोनी जी इनको मैं अनुरत करूँगी कि वो सभीधान की प्रत्तविका का वाचन करें तन्मानिय सोनुजी जैभीम नमगुत है सभी को और मैं कोशिश करूँगी कि मैं आस परस टाइम पढ़ रही हूं और प्रोग्राम में तो मैं ठीक से कर पाऊं से जिम्मेवारी को पूरा भारत का सविधान उद्देशिका हम भारत के लोग भारत को एक प्रभुत्वत्वत्पन समाजवादी पंथ निरपेश लोक्त अंत्रमक गनराज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को समाजिक, आर्थिक और राजनिटिक नियाय विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की सतंतरता, परतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब व्यक्तियों की गरिमा और राष्ट की एकता और अखंडता सुनशित करने वाली बंधुता पढ़ने के लिए दृड़ संकल्प होकर अपनी इस सविधान सभा में आज तारिक 26 नॉवंबर 1989 स्वी मती मार्क्षी शुल्क सत्मी समवत 2006 विक्रमी को एक आतु द्वार इस सविधान को अंगिकृत अधिनियमित और आत्मपर्त करते हैं जैभी नमवुद्धाय थैंकि मैम सादू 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 अभी हमारे प्लैट्फॉम पे करिबन 61 लोग जुड़े वे हैं तो मैं सभी से अनुरत करूंगी कि वो संचिप ने अपना अपना परिचे दे और मैं यह शुरुवात खुछ से करती हूं मैं अनिता गवई राउट, हम राउटी प्रॉपर से हूँ और यह जो वित पीपल के कंसेट है इसमें मैं सन्मानिया हमारे रमेज जी कटे सर हमारे बार्दर्शिक है तो उनकी वज़े से यहां पर जुड़े हूँ मैं डॉक्टर बावर सवांबेकर संशोदन और प्रशिक्षन संस्था में समता दू यह पत्ते कारे रत हूँ और यह पत्ते कारे रत होने की वज़े से मुझे समाज में क्या चंद्रा है जो छोटे छोटे गलियों में या फिर सम एरिया में जो लोग रहते हैं उनकी समस्य क्या है जिमें बतलब करीब से मैंने देखी हूऊ है तो मुझे इससे लगता है कि हमारा अगर हमें उन्न्ति करनी है हमारी प्रगत्रप्र अगर हमें करनी है तो सविधान के सिवाए हमें कोई चारा नहीं है और इसलिए ऐसा कहते हैं कि गीता बाइबल हो या कुरान सबसे आगे सविधान क्योंकि सविधानी ऐसा है कि हमें हमारे जीने का हग, हमारे जो अधिकर है, वो केवल और केवल हमें सविधान की वज़ते प्राफ्ट हुए हैं। हमारी उन्नती कर्मी है, तो राजनीती के सिवाए हमें कोई चारा नहीं है। ऐसे लोगों की concept है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है, सविधानी हमारे सभी जो questions है, उसकी जो चावी, मतलब यह सभी questions है, यह सभी questions का ताला खुलनी की हमारे पास एक चावी हमें मिली है। का बेटा होगा, लेकिन सभीधानी हमें हमें एक ऐसी चावी सोक है, कि हमारे हाथ में, हमें एक कोटिंग का बटन दिया है, बत्त, हम जितने जा सकते हैं लेकिन अभी भी हमारी जो सोच है अभी भी हम घराले शाहिद को ज्यादा महत बदेते हैं तो यह हमें सोच बदल नहीं है और यह जो कंसेप्ट है विद पीपल में हमें बहुत अच्छा लगा है कि सविधान की वज़े से हमें हमारे जो अधिकार मिले ह वह हमें समझना चाहिए और विज़े पीपल यह कंसेप्ट में लोगों को जुडाना है और जब हमारे साथ में ज्यादा लोग जुडेंगे सभी हम जित पाएंगे हमारा सविधान भी जित पाएंगा यही मेरे यहां पे जुड़ने के पॉइंट है और एक कदम हमें भी अब हमें जी कटके सर बहुत बहुत धल्यवाद आपका और मैं अभी वागी हमारे सन्मानिय करूंगी कि अपना परीचे वो संशिप्त यहां पर रगएंगे कांचन वीरता ही है अपना संशिप में परीचे दीजिए बहुत सारे लोगों को परीचे देना है तो संशिप्त में कहिए बात प्लीज मैं कांचन वीर महारास्ता से यहत्मा डिस्टिक में नेर परसपन्त यहां पर रहती हूं और मैं माननीय रमिष्ट कटके सरजी के तरफ से यहां से जूड़ी हूई हूँ और मैं अनाग बच्चों के लिए विद्वा परितक्ता महिलाओं के लिए काम करती हूँ अभी बु जो आज यहां पर नए लोग जुड़े हैं तो अपना संचीत में परिचे यहां पर दे मैं अहर सिंग बुलंशेर से हूँ और मैं आज ही इसमें जुड़ा हूँ यह मेरा पर्चे है सर आप क्या करते हैं? मैं अभी रिटायर हुआ हूँ पिछले साल सर्विस से और मैंने भारती बहुत महासवा में काम किया हुआ है ग्यारे साल जिलाद्यक्स राओं बुलंशेर में दूसरा बुलंशेर में बुद्वियार बना है उसमें भी मैं उस टीम में भी मैं सामिल रहा हूँ यह मेरा पर्चे है और विट पीपल कंसिप में आपको और लोगों को जुडाना है ताकि हम सविधान के मारे में जा सके और सविधान को आगे आगे बतलब हमारा जो उडेश है कि सविधान सबको समझना चाहिए सविधान के जैजैकार होनी चाहिए तो यह हमें करना है तो और आगे भी आपको लोगों को जुडाना है और लोगों को भी अनुरोज करूंगी कि वह अपना परिछे संचिप में यहां पर रखेंगे कि अब्स आत्कियों को जैविम नमगुद्धाय मैं डॉक्ट आरे स्वामी लखनाव से मैं गॉर्मेंट सेवा में हूं और मैंने मैं मैं जुडा हुआ हूं और मुझे काफी अच्छा लग रहा है वी अपना विचार संचिप में रखना चाहरा हूं कि आज हमें बहुत खुसी होती है कि जब हम एक मंच पे इतने बुद्धिवी हमारे गौजन समाज के समर्व समाज के बुद्धिवी साथ ही जूड़ते हैं अपने विचारों को रखते हैं हमें अपने महापूर्सों के प्रती अगर सच्ची आदरांजली देना है दिखाना है तो हमें अपने महापूर्सों के विचारों को अपने बहुत कि अधिया आपकी सब्सक्राइब करें अब आवाज आ रही है जी सब्सक्राइब तो फिर से बोलू मैं मैं लगता सुना यह नहीं दिया उन्ले इस सब्सक्राइब अभी बीच मैं आवाज रूपे तो अच्छा अच्छा तो मैं सभी सातियों से गुजारिस कर रहा था कि आप सभी को देख करके काफी अच्छा लगता है खुसी होती है कि हमारे समार समाज के बुद्धिजीवी साथ ही बहुत अच्छा गयान रख रहे हैं अपने महापूर्सों के बारे में लेकिन बीच हो पाएंगे जब हम अपने महापूर्सों के आदर्स को अपने ब्यवहार और आच्छण में उताबने की कोसिस करेंगे जब तक ऐसा नहीं होगा तब तक हम उलच करके आपस में बिखरे रहेंगे और यह जो हमारा वी दपीपल का कांसेप्ट है वो कमजोर होगा तो हम सभ हमारे समाज का हमारे समर समाज का कल्याण हो यह हमारी पिछा है जैभी नवह हुदा है इनको अमंत्रिट कीजिए ना अनिता मैं यह सर रत्नमनी का उके कटके सार हां हां सर बोलिए सथी हमारे जूरे है तो यह जो निव मेंबर है उनका परिचित कर रहा है या जो संद्फित है लेकिन नये वह कर लोगों को किलीव परिचित करना चाहते है उनको वह सरल लगे कि मैं यहां पर आन्वाल हुआ हुँ तो मेरा मुझे बिचांच दिया जा रहा है घए परिचित किया जा रहा है, हम लोग तो पैचान किया है, लेकिन हम भी पीजबिश में अगर कोई नहीं है, तो हम कर सकते हैं, परिचे, आप अपना प्लिज परिचे दीजिए, कि अब्देशानाय ममा अभुवादन, जयेदीबा नमवर्जा, ममा नमर अथन नामिका उसके, अहां अमरेट लाद इसके साय बसका भर्य है, साथियों से ये गुजारिस है कि जो भी हमारे नए साथी आजवी पिपिल जंग मंच से जुड़े हुए हैं वो किर्पे अपना हैंड रेज करते हैं ताकि हम लोग उनको बारी-बारी से असानी से बुला के एक दूसरे का परिशे करा सकें थेंक ये साथ अनिता मैं स्वरांगी साथ पूते में भी है हमारे भी इस अपर रखें है ये ये अवाज आ रहे हैं हाँ नमों बुद्धा है मैं स्वरांगी साथ करते हूं मैं फाइनल यर इंजिनेरिंग स्टूडेंट हूं मैं मुम्माई मेरे और मैं को मुझे सून्टके जी ने ग्रूप में आड़ किया है तो उन्होंने मैं को कहा कि यहां पर मैं जॉइन हो कि अपनी समस्याई भी बता सकती और बाकी दोगों से परिचित भी हो सकती मैं पहले बार मीट अटेंड कर रहे हूं तो मैं क्या अपना समस्या रख सकती हो आपके संब्सक्राइब तो मेरा मेरा भाई है तो उसको यूके में लंडन के पास अपने सेंट्रल गावर्मेंट स्कॉलर्शिप अविलेबल नहीं है जबकि करनाटा का तेल लंगना स्टेट में अंडर्ग्रेजुएट के लिए स्कॉलर्शिप है कीजिव कि अगल्सक्राइब नहीं हो पारा है क्योंकि उतने फाइनशली इस ट्रॉंग नहीं है हम और बहुत उसमें कॉम्प्लिकेशन जा रहे हैं तो हम कहीं से भी स्टूडिंग या लोन हो जाए तो भी या कोई सपोर्ट न जाए थोड़ा बहुत सवरंगी मैं आपने गवर्मन अप माहरास्तर के लिए अप्लिकेशन किया है किया है और सोचल जेस्टिस डिपार्टमेंट में पोस्ट ग्रैजिटियूटी नहीं है अच्छा एडाइब जाना चाहता है उसका कॉलेश शुरू होता है हम स्कॉलर्शिप ना होने के करण हम उसको भेज नहीं पार है क्योंकि वीजा में प्रसेस में यह होता है कि हमको साल भर का खर्चा एक ही अकाउंट में दिखना पड़ता है आप सोचल जेस्टी डिपार्टमेंट में गया हो मंत्रा लाइ महारास में हमने बहुत किया एट मांच से ट्राइक कर रहा है हम पारजी को भी लेटर देखिया है हम आठवले सौज से भी मिले बट कहीं तुछ पॉजिटिव रिस्पॉंस नहीं हम लोगों मिल रहा है अब अबी तक सेक्रेटरी साब को मिले आप सेक्रेटरी सोशल जस्टीस मैंने उनको मेल किया था अच्छा आप एक काम और अपना नंबर चाट्वाक्स में छोड़ो अलग से बात करेंगे उन लोग जी सब्सक्राइब को भी जुड़ाइए और आपके ऐसे कई समश्चा भी हो आपके वि आज जो भी नए सदर से यहां पर जुड़े हैं तो प्लीज अपना आगे होके आपना खुद का परीच्छे देए जैबिम नमोगुद्धाय मैं समिता उर्के अम्रेता लुड़के लिखी बहू हूँ हूँ अभी मैं फिलाल अभी मैं वर्किंग नहीं हूँ रिगार्द मैंने जॉब रिजाइन देदिया था मैं फाइन्स में जॉब करती थी और मैं यहां पर्स्ट टाइम ही जोड़ी है हमेशा में सुन्ती रहती थी पापाजी जब दी ओनाइं करेदे थी आप मोटी लाल भाया दे को बहुत बहुत धन्यवाद इन्होंने इस बुक के लिए बहुत नहींत किया है और आप सभी का भी बहुत सभीयोग मिला है इसी तर अपाजी का नाम आगे बढ़ता चलो जाएगे आप सभी का साधी आगे जब इन्होंने जब दो जाए और आगे हमारे जो यहां पर सदसे नए जुड़े हुए है को प्लीज अपना परिचे आपुद हो के दीजिए अभाई कुमार जी है अनीता मैं अभाई कुमार जी प्लीज अपना परिचे दीजिए नमु गुद्धा है सर मेरा नाम अभाई कुमार राम्टे के है मैं नाथपूर के हूँ मैडम और मैं प्रावेट जॉब करता हूँ प्रदान मंत्री आवास योगना अंतरगर कभी-कभी मैं जूड़ते रहता हूँ सुन्टक के सर ने लिंक भेजेते तो तो कभी-कभी मैं अटेंड करता हूँ मैडम मीटिंग वह अच्छा लगता है और ममदों जूड़ते रहता हूँ हुआ है जो नए सदक्सिया है, उनसे मैं राजकुमार बडोले साहब है, इंजिनियर, उनको बोलिए न, प्लीज, अनिता मैं, येस सर, राजकुमार बडोले साहब, प्लीज अपना परिचर दीजिए, महारास के लोगों को आपका परिचे है, लेकिन आप अपना परिचे, ये जो प्लैटफार्म होए, यहाँ पर प्लीज दीजिए, अनिता मैडल, जो भी महिलाएं अपना इंट्रोडेक्शन दे रहे हैं, उनसे बोलिए कि वो अपना नमबर चैट बॉक्स में डाल दे, जो भी महिलाएं, यहाँ पर अपना परिचे दे रहे हैं, प्लीज अपना जो मोबाइल नमबर और नाम चैट बॉक्स में प्रपया करके डाल दीजिए, राज कुमार बडोली जी, प्लीज आपका परिचे आप दीजिए, अनिता मैमें शिद्धोधन पूना से है, शिद्धोधन मैं सबसे गुजारिश करती हूँ कि जो भी नए सदे से यहाँ पर आज चुड़े हैं, वो पर अपना हैंड रेस करें, थाकि हम सकेंगे कि वो नए सदे से हैं, शिद्धोधन जी प्लीज अपना परिचे दीजिए, मैं नया नहीं हूँ, मेरा परिच्चे देने की अभी जरूर है तो मैं दूंगा, बट आया ओर्रीड जॉइन इस ग्रूप, टू मन्स बैक अनली, कि इस तो गडान परिच्चे दी, हैंग यॉपट इस टिल रिकॉइट, विल इंटृटिस मैं से, मेरा नाव शुद्धोधन बाग्ड़े है मै पुना से हूं ठीक है, आइम वर्किं इन बैंक थेंक आइंक थेंक्यू ताराचंद जादव साहब भी है बीच में हमारे वीच उनको अमंतिर कीजिए प्लीज ताराचंद जादव साहब प्लीज अपना परिचे दीजिए दो हैं अनिता जी दो हैंड रेज हैं उनको लेड़ दो हैं राजवीर सिंग जी अपना परिचे दीजिए प्लीज आपका माइट मूट है राजवीर जी प्लीज माइक अन्मूट करके अपना परिचे दीजिए मैं राजवीर सिंग पानी परिचे जी राजवीर सिंग दूसरे हैं राजवीर सिंग जिन्होंने हैंड रेस किया है और माइट मूट है सर्थ माइक मूट है मूट है मूट है अच्छा एक वन प्लस नौड है अनित्ता मैं मिस्टर ये सर उदेबान लांगे सर भी हमारे यहां पर वाश्रूम से जुड़े हुए है अपना परिचे दीजिए सर्थ सब को करांति करें जैविम करीबन माइट वन मंस से आपके साथ जूड़ रहा हूँ और आपकी टो आड़ोलाजी है काफी अच्छी है और रमेस कटके जीजिए उससर है उनके साथ काफी अच्छा एक्पेंस रहा है मेरा काम करने में सोसाइटी में जाके तो यह जो कंसेप्ट है काफी अच्छा है और लगता है कि ऐससे प्रोगाम में बहुत सरे लोग जोड़ने चाहिए और सर हमेशा उनके साथ कनेक्ट करते रहते हैं और लास्ट टाइम भी मेरा इंट्रोशन दिया से इसलिए अगर कोई नया आज में तो इंट्रोशन दे सक सब्सक्राइब करते हैं तो प्लीज अपना परीशित दीजिए वन प्लस नॉर्ड अलो अवाज आ रही है मैं सर जी मैं प्रोफेसर सुर्यकांद मादरा संभाल कर बात कर रहा औरंगबाद से हमारे मित्र वानखेड़े सर इन्होंने मुझे प्रेडिक किया आज आपके जूम एप पर जोईन होने के लिए मैं सब को जैभीम करता हूं सर जैभीम नहों होता है बोलिए सर आप क्या करते हैं कि मैं प्रोफेसर हूं सर कॉलेज में हो आप औरंगबाद में है यह आप औरंगबाद किलोमेटर पर यह कंणर नाम का अच्छा आर्ट कॉमर्स साइंस कॉलेज है वहां पर हूं अच्छा परम कोपे सर को पहचानत है आप पीपल से जुकेशन सुसाइटी में जो प्राध् कि अपना नंबर चैट वोक्स में छोड़िये अलग से बात करेंगे प्लीज प्लीज ता और मैं विद पीपल यहां इस संग से पीछले देड़ महीने से जुड़ा हूं और मुझे यहां पर अच्छा लगता है मैं बहुत सारे लोगों को आमंत्रीत करते रहता हूं और यह आइडियोलाजी बहुत बढ़िया है जिससे कि हमको जो भी हमारे हित्व और उद्देश है वो अगर प्राप्त करने है तो इतने सारे इंटिलेक्शल लोगों के साथ ब जो लंडन में घर है उसके लिए मतलब वो महारा सुसंदर मिलेंगा इसलिए तो थैंक यू यहां पर जो नए आज कदर से जुड़े है उनसे मैं बुचारिश करूंगी कि अपना परीचर दीजी कि अपना है डाउन करते है राजबी सिंग आपका है अपना है डाउन करते है तो कि आपका परीचे हो चुपा है कि अपना है यूद्ध रावाशी मैं वाशी रावाशी डाउन वाशी मैं बेटा रमन बाम ले तरम बाम ले तरम बामले ते आप बेटी बेटी अ आप अधिया नोगे अधिया या करते हो इस अब बड़ा तेज बोलो आप तो इतना थेज बोलते हैं आप तेज बोलो पापा तो पूरे इंडिया में ज्यादा बोलते हैं आप क्यों नहीं बोलते हैं आप अपने नाम बताओ कौन सी क्लास में पढ़ते हो गर्मे जैप नमा बुदाए करते हैं नाम बताओ कौन सी क्लास में पढ़ते हो गर्मे जैप नमा बुदाए करते हैं आप बोलो आप नम बताओ कौन सी क्लास में पढ़ते हो गर्ट में ठीक है अजी डॉक्ट साब सोरी देटा माम प्रेरना वुके माम है इसमें आ हमारे बीच उनसे अमंत्रिक कीजिये प्रेरना माम प्लीज अपना इंट्रोप्शन कीजिए प्रेरना में सभी को जैबी नमो बताइ मेरा नाम प्रेरना वुके है और मैं मुंबई से हूँ प्रेर्फेर्शन मैं एचर हूँ कंपनी में चार्टा कंसर्टेंसी सर्विसेश और जो भी छोटे मोटे मेरे लेवल पे मेरे काम के साथ में हो सकता है उस तरीके से मैं समात से जोड़ी हूँ मैं अपना नमबर चैट बॉक्स में छोड़ दीजिए अपना नाम और मोबाइल नमबर यहां चाट बॉक्स में छोड़िए निता जी दो नए सदस्यां उनसे थोड़ा पूछ लेया और लिक का से मिला किसने उनको इंट्रोडिल्स किया आप किनके और से जुड़े गए हैं आप ये विद पीपल कंसेट में किसने और से चुड़े हैं किसने चुड़ाया अचुली जो मोतिलाल भाइया है उनकी और मेरे पापा की किताब है जिसके तुर मुझे इंविटेशन आया था मैंने मुझे फॉरवर्ड किया था तो मैंने एड किया है तो रत्नमानिका उके मेही मम्मी और अमरितलाल के मेरे पापा जी जी वेरी गुड़ नमो भुदाय जैविम सर नमो भुदाय जैविम सर मुकुन बंसोल चत्तिजगर दुर्गत से बोड़ा हूं मेडम अब जैविम सर्फ और मेरा काम वा रचना लिखते नेते हर दम काल एक रचना लिखिए आपके अगर इजाज़ा थो तो तो मिनट में पूरी कर दूंगा मेरे असपलता का पिता महा मेरा पाखंड वाद रहा पापा बार बार पुछते रहे बेटा मेरा असपल क्यों रहा मेरे असपलता का पिता महा मेरा पाखंड वाद रहा पापा मेरे बार बार पुछते रहे बेटा मेरा असपल क्यों रहा बजपंग से मेरे सरफे पाखंडों का सरफे मेरे दाते रहे कभी दुर्गा चालिसा तो कभी हनुमान चालिसा पढ़ाते रहे मन्नु वाद और अंध इश्वास से मैं हरदम घिरा रहा ब्रमा विश्रू महेश मेरे मन मंदिर में भरा रहा पापा मेरे पुष्ते रहे बेटा मेरा सफल क्यों रहा हो सफल जीवन मेरा मंदिर मस्जिद जाते रहा तिस्ते वार होली दिवाली जीवर में मनाता रहा जिग्या साले सफल होने की जोतिसा चारे के दर पे खड़ा जब तब पूजन सब कुछ किया पर अब तक आगे नहीं बढ़ा जंदन लेपकर माथे पर कलवे दागा संता सैनिक दल का बनना था सिपाई सिपाई बन बैठा मैं गवर अच्छा का भटक रहा चल मंजिल पर मगर को सो दूर रहा पापा मेरे पुछते रहे पेटा मेरा सफल क्यों रहा बाबा साहिब को पड़ते गुर्शन में पुर्खिले इने पड़कर बने कितने वोकिर लीडर बालिटर भारत का ये इत्या सच्चा गवतम भुद्ध भिम को देखो पड़कर भागवाज गिता रामायन छोड़कर इसने बाबा साहिब भिम को पड़ा सबके सब बने साहाब बाबु साहाब कलेक्टर जाने क्यों आज तक मैंने समग बाद जाती बाद में उल्जा रा मेरे पापा पुछते रहे बेटा मेरे सफल क्यों रहा कर्म मन्त तुम्हे समर्पन तुम्हे करके मैं जीता हूँ मेरे सोर में सर्थ तुम्हारी क्या जाने कियूं रियता हूँ दर्म बताने के पहले ये दी मौत निमत्रन दे आकर यू मत कहिना धर्म हिनू गौतम भुद भिम को पाकर चांदनी रातों से मिलकर गित तुम्हारे बुनता हूँ रहा उजड़ी वस्ती है फिर भी पाथ पूस पचुन लेता हूँ चलकारी बाई की कांती इम्राव का गरव लाना पत्ति वर्ता रमाताई का स्वाग सबीति फिले का लाना बन सिपाई समता सहिनीक दलका तुम धाज़ पंचछ सिल लहरा देना इन गौनों का तामा ताना बाद तुम सोया विश्त्व जगा देना जै भीम नमों गुद्दाए अनिता माम ये रूची बागडे हमारे बीच पे हैं इंसे अमंत्रित कीजिया ये सर मिस्रूची बागडे मिस्रूची बागडे प्रीज अपना पदिचे दीजिये तुम सकते अपने बाद थीचे ये रूची पागडे मिस्रूची पागडे प्लिज अपना पदिचे दीजिये इस अपना पदिचे दीजिये ये विवेकानत गौन्डा ने जी भी अखना जी वे अनिता मैं यसर विवेकानंद गोंडाने जी प्रिज अपना परिचे दीजें हमारे पास पहले से ही समय की पाबन्द है तो प्रिज अपना परिचे थोड़ा जल्दी दीजें प्रूची पागडे विवेकानन्द गोंडाने जी प्लीज अपना परिशेत दीजे पुरफेसर साब महेस जी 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 उनको बुला लेजी मम यस महेस अहरवार जी पुरफेसर साब पर्चे नी हुआ क्या उनको बुला लेजी सर प्लीज अपना परिशेत दीजे महेस प्रशाद अहरवार जी माने पुरफेसर साब आई महेस प्रशाद साब महेस प्रशाद अहरवार जी प्लीज अपना परिशेत दीजे Yes, sir. करता हूँ. हमानी सुदेश तन्वर जी से इतिफाक बात हो गई थी. थोड़ी व्यस्ता की वज़े से मैं इस लिंक को नहीं जॉइन कर पाता हूँ. पर इतिफाक सुदेश तन्वर सामने बात की सुबह किनी और को लगा रहे थे. तो मुझे पता लगा कि आज ये किताब का लोकार पन है तो मैंने सुचा आज मेरे ज्वाइन कर लेंगे. जी जी वाइस सब्सक्राइब करेंगे तो अपने हिसाब से चलाएंगे मंच को. आज धंबली पी और पालिवेकरन भागतिन ये पुस्तक का वीमोचन है. अटो मैं आपका लगा कि का वीमोचन है. झाल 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 झाल